हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सबकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो मैं Nishant, team physics CLC Sikar. तो आप लोगों के JEE के स्कोर को बूस्ट करने के लिए जो टीम CLC ने GuruNEETi cum previous years paper for JEE main की सीरीज चला रखी है, उसमें हम यूनिट फोर का डिस्कशन कर रहे थे, जिसमें हमने क्या किया 2019, 20 और 21 का जो हमारे पास फरवरी मार्च का जो अटेम्प्ट था, उसमें हमने जो रोटेशन मोशन के क्वेश्चन आए थे 36 क्वेश्चन को हमने डिस्कस कर लिया ऑलरेडी। अब हम उसके आगे के क्वेश्चंस को यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर? तो स्टार्ट करते हैं। देखो तो क्वेश्चन नंबर 37 क्या बोल रहा है? बोल रहा है consider a uniform cubical box of side A on a rough floor that is to be moved by applying minimum possible force. इसको मिनिमम पॉसिबल फोर्स F लगा के क्या किया गया है, मूव कराया गया है। At a height B above the center of mass, center of mass से B height पे F को अप्लाई किया गया है। If the coefficient of friction between the cube and the surface is 0.4, then the maximum possible value of 100 into B by A. ये वैल्यू हमें पूछी है ताकि for box not to topple before moving. मतलब F लगाने पर हमें कौन सी कंडीशन पूछी है यहाँ पर, वो बोल पूछी है कि हमें भाई not to topple before moving. Clear है क्या कि मूव करने से पहले टॉपल नहीं करे, पहले स्लिपिंग हो, टॉपलिंग बाद में हो। इस चीज के लिए ये क्वेश्चन हमसे पूछा है। तो हम इसके सारे केस समझ लेते हैं भाई एक बार कि कब हमारे पास स्लिपिंग बिफोर टॉपलिंग देखने को मिलेगी और कब हमारे पास टॉपलिंग बिफोर स्लिपिंग देखने को मिलेगी। तो एक बार डिटेल में इसको समझते हैं, देखें जरा। तो देखो बात स्टार्ट होती है यहां से कि जब भी हमारे पास टू सरफेसेस कांटेक्ट में होती है ना, तो उनके बीच एक्ट करता है कॉन्टैक्ट फोर्स। कॉन्टैक्ट फोर्स का जो अलोंग the surface component होता है उसको हम फ्रिक्शन नाम देते हैं, और perpendicular to the surface common surface जो कंपोनेंट होता है उसको हम नॉर्मल नाम देते हैं। इन दोनों का रिजल्टेंट हमारे पास कॉन्टैक्ट फोर्स होता है। अब कॉन्टैक्ट फोर्स का नेचर क्या है? कॉन्टैक्ट फोर्स जो है हमारे पास बहुत ही भला आदमी है, वो चाहता है कि भाई ये दो सरफेस जो हमारे पास कॉन्टैक्ट में जो है ये कभी भी अलग अलग ना हो, इनको ऑलवेज वो साथ रखने की कोशिश करता है। क्लियर है क्या? तो जो हमारे पास कॉन्टैक्ट फोर्स के दोनों कंपोनेंट है ये भी यही काम करते हैं कि दोनों क्या करेंगे, दोनों ऐसे एक्ट करेंगे कि दोनों सरफेसेस को साथ रखना चाहेंगे। अब फ्रिक्शन के बारे में सबको पता ही है कि फ्रिक्शन कैसे एडजस्ट करता है। अगर काइनेटिक लग रहा है तो म्यू म्यू के इंटू एन लग जाएगा, और अगर स्टैटिक लग रहा है तो जीरो से लेकर लिमिटिंग के बीच में लगता जाएगा, और ऑलवेज ऐसे लगेगा कि जो इनके बीच का रिलेटिव मोशन हो रहा है, स्लिपिंग जो हो रही है, उसका अपोज करे। नॉर्मल जो है, नॉर्मल क्या करता है, नॉर्मल अपनी पोजीशन लेफ्ट राइट में कहीं भी शिफ्ट करा सकता है ताकि बॉडी जो है वो सरफेस क्या रहे, साथ में रहे। क्लियर है क्या? तो फ्रिक्शन तो अपनी वैल्यू और डायरेक्शन चेंज करके, नॉर्मल अपने आप को शिफ्ट करा के क्या कर लेता है, स्लिपिंग बॉडीज को साथ में रखने की कोशिश करता है। क्लियर? अब जरा समझते हैं इसको यहां से कि क्वेश्चन में हमको क्या बोला है कि ये हमारे पास एक रफ सरफेस है जिसपे एक क्यूब रखा है जिसकी साइड है हमारे पास ए।
क्यूब की साइड दे रखी है ए, और इसके सेंटर ऑफ मास से यहां हमने एक एफ फोर्स लगाया है बी हाइट पर। क्लियर? अब होगा क्या कि भाई अगर हम इस पे फोर्स लगा रहे हैं तो फोर्स की वजह से क्या होगा, देखो फोर्स की वजह से इसको आगे की तरफ एक्सेलरेशन मिलेगा और उस एक्सेलरेशन की वजह से इसको कुछ वेलोसिटी मिलेगी और वेलोसिटी की वजह से ये ब्लॉक जो है वो बॉटम सरफेस पे, ग्राउंड सरफेस पे स्लिप करने की कोशिश करेगा। स्लिपिंग को अपोज करने के लिए सरफेस रफ है तो यहां आ जाएगा पीछे की तरफ फ्रिक्शन। क्लियर है क्या? ठीक है भाई। साथ में अगर हम देखें तो ये जो फोर्स है सेंटर ऑफ मास के अबाउट, अगर तुम देखो तो फ्रिक्शन का, सॉरी फोर्स का और फ्रिक्शन का दोनों का ही टॉर्क क्या है, क्लॉकवाइज सेंस में हो गया। ये भी इसको क्लॉकवाइज घुमाने की कोशिश करेगा, फ्रिक्शन भी क्लॉकवाइज घुमाने की कोशिश करेगा। तो यहां नॉर्मल इसकी टॉपलिंग को रोकने के लिए क्या करेगा, राइट में शिफ्ट होना चाहेगा, यहां से किसी पोजीशन एक्स पे। जरूरी नहीं है नॉर्मल हमेशा सेंटर ऑफ मास से पास हो, वो अपने आप को शिफ्ट कर सकता है। कि वो क्या रहा है कि एफ जो है, एफ लगने की वजह से स्लिपिंग होती तो स्लिपिंग को उनको साथ साथ रखने के लिए, स्लिपिंग को रोकने के लिए फ्रिक्शन पीछे लग गया। क्लियर है क्या? साथ में अगर देखें कि चलो हमने स्लिपिंग को तो मान लो रोक दिया, स्लिपिंग अगर रुक गई, मान लो नो स्लिपिंग, नो स्लिपिंग के लिए फ्रिक्शन ने लग के क्या कर दिया, स्लिपिंग को रोक दिया, तो नो स्लिपिंग के लिए क्या हो जाएगा, एफ की वैल्यू स्मॉल एफ के इक्वल हो जाएगी। क्लियर है क्या? और ये जो वैल्यू है डेफिनेटली इसके लिमिटिंग फ्रिक्शन से क्या होगी, इक्वल या कम होगी। मतलब मैं कह सकता हूं एफ की value less than equal to mu M G होनी चाहिए। अगर जो एक्सटर्नल फोर्स है हमारे पास एफ, वो अगर म्यू एम जी या इससे कम हुआ तो यहां पर स्लिपिंग नहीं होगी, ये तो नो स्लिपिंग की कंडीशन आ गई। लेकिन अगर हम देखें कि भाई एफ और फ्रिक्शन दोनों ही क्या कर रहे हैं, क्लॉकवाइज सेंस में घुमा रहे हैं, तो घूमने की वजह से ये जो बॉडी है थोड़ी देर में लिफ्ट कर जाएगी कुछ इस तरह से। क्लियर? तो ध्यान से अगर देखो तो इनका टचिंग पॉइंट जो है, ये जो दोनों की कॉमन सरफेस जो है, इन्होंने टच छोड़ दिया, इधर से टच छोड़ दिया, तो अब यह नॉर्मल एक्ट करेगा कि फ्रिक्शन ने तो अलोंग the surface क्या किया, उनके रिलेटिव मोशन को अपोज कर दिया, नॉर्मल इसके परपेंडिकुलर में अपोज करेगा, तो इसकी टॉपलिंग को रोकने के लिए नॉर्मल आगे की तरफ शिफ्ट हो सकता है और मैक्सिमम ये इसकी इस बाउंड्री तक शिफ्ट हो सकता है, मतलब यहां से ए बाई टू तक शिफ्ट हो सकता है। अगर उससे भी ज्यादा अगर टॉर्क आ गया तो फिर ये नॉर्मल एडजस्ट नहीं कर पाएगा, अब बॉडी जो है वो टॉपल करने लग जाएगी। क्लियर है क्या? तो नो स्लिपिंग के लिए तो हमने कंडीशन निकाल ली कि एक्सटर्नल एफ और फ्रिक्शन की वैल्यू सेम होनी चाहिए और यहां पर एफ की वैल्यू लेस देन क्या होनी चाहिए, म्यू एम जी। क्लियर? अब मैं नो टॉपलिंग के लिए कंडीशन निकालता हूं कि कंडीशन कि अगर टॉपलिंग भी नहीं हो रही है तो क्या होना चाहिए हमारे पास। तो देखो इस एफ का सेंटर ऑफ मास के अबाउट जो टॉर्क आएगा वो क्लॉकवाइज सेंस में आएगा, F into perpendicular distance B. Clear? Friction का यहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी हो गई है, ए बाई टू, तो फ्रिक्शन का भी कोएफिशिएंट क्लॉकवाइज सेंस में आ गया कितना, F into A by two. इसको जो है बैलेंस किया होगा किसने, नॉर्मल के टॉर्क ने अपोजिट सेंस में, तो ये हो गया हमारे पास N into X, X distance पे मान लिया।
अब देखो सिस्टम जो है ना स्लिपिंग हो रही है ना टॉपलिंग हो रही है, तो इक्विलिब्रियम में तो एन की वैल्यू वर्टिकल में mg से बैलेंस हो रही होगी, तो मैं रख सकता हूं एन की वैल्यू क्या रही होगी, mg। अब देखो तो यहां से एक्स की वैल्यू क्या आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई एफ बी, फ्रिक्शन भी एफ के इक्वल है, तो F A by two upon M G. Clear. अगर मेरे को इससे लिमिट निकालनी है कि भाई एफ की मिनिमम वैल्यू कितनी हो जिससे, सॉरी एफ की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो जिससे टॉपलिंग ना हो, तो अपन साफ साफ देख सकते हैं कि एन जो है टॉपलिंग को रोकने के लिए आगे एडजस्ट होता जाएगा और मैक्सिमम ए बाई टू तक एडजस्ट हो सकता है। मतलब अगर इस एक्स की वैल्यू ए बाई टू या उससे कम हुई तो ये टॉपल नहीं करेगा, लेकिन अगर इस एक्स की वैल्यू ए बाई टू से ज्यादा आ रही है तो डेफिनेटली टॉपल करेगा, क्योंकि वहां तो नॉर्मल शिफ्ट नहीं हो सकता। तो एक्स की वैल्यू क्या होनी चाहिए, less than equal to A by two. तो यहां से देखो कंडीशन क्या आती है, यहां से कंडीशन आ गई हमारे पास F two B plus A by two less than equal to A by two M G. तो यहां से एफ की वैल्यू आ गई हमारे पास, टू से टू गया, M G A upon two B plus A. ये कंडीशन आ गई हमारे पास नो टॉपलिंग की। क्लियर है क्या? तो अगर जो हम एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हैं वो अगर इस वैल्यू, ये वैल्यू से थोड़ा सा भी अगर ज्यादा हो गया, ये तो किसकी कंडीशन थी, नो स्लिपिंग की। अगर हमारे पास एक्सटर्नल फोर्स इस वैल्यू से ज्यादा हो गया तो स्लिपिंग हो जाएगी, अगर हमारे पास एक्सटर्नल फोर्स इस वैल्यू से ज्यादा हो गया तो टॉपलिंग हो जाएगी। अब हम पता करते हैं कि भाई पहले स्लिपिंग हो गया टॉपलिंग, तो उसके रिगार्डिंग चीज देखें। देखो तो मैं इसको नाम देता हूं, इस वैल्यू को F1, इसको नाम देता हूं F2। कि भाई हमने क्या किया, जीरो से F को बढ़ाना स्टार्ट किया। अब हमें देखना है कि पहले स्लिपिंग होगी या टॉपलिंग। तो देखो अगर मान लो कंडीशन है कि F1 less than F2 है या F2 less than F1 है, तो देखना इसमें क्या होगा। अगर स्लिपिंग के लिए जो फोर्स चाहिए F1 वो कम है टॉपलिंग वाले फोर्स से तो क्या होगा, और टॉपलिंग के लिए जो फोर्स चाहिए वो स्लिपिंग वाले से कम है तो क्या होगा। तो हमने क्या किया, जीरो से फोर्स बढ़ाना स्टार्ट किया और पहले अगर अगर ये वाली कंडीशन हुई तो पहले F1 आ जाएगा, F2 बाद में आएगा। तो पहले F1 आ जाएगा तो मतलब हमने पहले स्लिपिंग की कंडीशन को क्रॉस कर दिया, मतलब यहां पहले स्लिपिंग हो जाएगी, टॉपलिंग बाद में रही होगी, क्योंकि F2 तो बाद में अचीव होगा। क्लियर? तो हम कह देंगे इस केस में क्या हो जाएगा, फर्स्ट स्लिप होगा then topple. Clear? यहां अगर मैं बात करूं कि हमने फोर्स बढ़ाते हुए गए और पहले F2 achieve कर गया, मतलब हम पहले टॉपलिंग की कंडीशन को क्रॉस कर जाएंगे तो पहले टॉपर हो जाएगा, स्लिपिंग बाद में होगा। तो यहां बोल देंगे हम फर्स्ट क्या हो जाएगा, टॉपल हो जाएगा। क्वेश्चन में हमसे जो बोला है वो बोला है कि फर्स्ट स्लिप कराना है विदाउट टॉपल, तो उसके लिए कंडीशन निकालनी है, तो कंडीशन ये रही होगी डेफिनेटली। तो मैं कह सकता हूं इस कंडीशन के लिए अगर रिजल्ट में अप्लाई करूं कि F1 जो है वो लेस देन F2 होना चाहिए, तो देखो F1 की वैल्यू कितनी है mu M G, less than F2 की वैल्यू कितनी है M G A upon two B plus A, ठीक है। तो यहां से एक फर्स्ट कराना ना, ठीक है, ठीक, एकदम इक्वल वाली भी कंडीशन ले लेते हैं कि भाई दोनों अगर साथ साथ भी हो जाए तो, क्यों? क्योंकि अगर दोनों वैल्यू अगर सेम हुई, F1 less than F2 अगर हुआ तो पहले क्या हो जाएगा स्लिप then topple. अगर F2 हमारे पास कम हुआ तो पहले टॉपल होगा, दोनों अगर सेम हो जाएंगे तो एक साथ क्या हो जाएगी हमारे पास टॉपलिंग और स्लिपिंग स्टार्ट हो जाएगी, जैसा कि प्योर रोलिंग में होता भी है रोटेशन। क्लियर? तो हम इक्वल वाली भी कंडीशन ले लेते हैं। तो देखो mg से mg गया, तो यहां से रिलेशन क्या आ गया mu less than equal to A upon two B plus A. तो यहां से ए और बी में हमारे पास रिलेशन मिल जाएगा। रखते हैं वैल्यू, म्यू की वैल्यू पॉइंट फोर दे रखी है तो उसको पॉइंट फोर की बजाय पॉइंट फोर की बजाय अपन रख देते हैं point four by four by ten मतलब two by five less than equal to A upon two B plus A. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास four B plus two A less than equal to five A. तो यहां से वैल्यू आ गई हमारे पास देखो three A less than equal to four B, तो B by A is less than equal to three by four. तो जो बी बाई ए जो है ना, इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है फर्स्ट स्लिपिंग then toppling के लिए क्या होनी चाहिए, थ्री बाई फोर होनी चाहिए। तो, तो हंड्रेड इंटू बी बाई ए की भी मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी, हंड्रेड इंटू थ्री बाई फोर मतलब सेवेंटी फाइव हमारे पास जो है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है सबको क्लियर हो गया होगा कि कैसे हम फर्स्ट टॉपल then slipping को ऑब्जर्व करते हैं। बढ़िया क्वेश्चन था, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास थर्टी सेवन का सेवेंटी फाइव आ जाएगा। थर्टी एट की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखें जरा क्या है। इस तरह का क्वेश्चन हम ऑलरेडी ROTATIONAL MOTION का जो पार्ट वन है उसमें हम ऑलरेडी कर चुके हैं। मैं आपको बता चुका हूं कि भाई स्केल जो है वो स्लिप हुआ तो एनर्जी कंजर्वेशन से हमने फाइंड किया था, ठीक है। तो बोला है कि one end of a straight uniform one metre long bar, ये हमारे पास वन मीटर लॉन्ग बार हो गई on a horizontal table, it is released from rest when it makes an angle thirty degree. जब ये थर्टी डिग्री हमारे पास एंगल बना रही है हॉरिजॉन्टल से तो इसको रिलीज कर दिया। Its angular speed when it hits the table is given as root n. Clear? Where n is an integer, the value of n पूछिए हमारे पास, कोई दिक्कत नहीं है, n की वैल्यू हमें यहाँ कैलकुलेट करनी है। तो देखो क्या कहानी हो गई कि अभी ये ऐसे है, ये L by two पर हो गया इसका सेंटर ऑफ मास, ये थर्टी डिग्री है तो ये हो जाएगा L by two sine thirty मतलब एल बाई फोर। जब ये रिलीज करने के बाद हॉरिजॉन्टल हो जाएगी तो उस टाइम इसको कुछ ओमेगा मिल जाएगा, इसके अबाउट ये रोटेट कर रही है। तो एनर्जी कंजर्वेशन लगा देते हैं कि अभी सेंटर ऑफ मास यहां है, अभी यहां आ गए तो सेंटर ऑफ मास आ गया एल बाई फोर नीचे। तो हम कह सकते हैं कि सेंटर ऑफ मास के नीचे आने की वजह से पोटेंशियल एनर्जी में जो लॉस हुआ है ना, वही इसकी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हुआ होगा यहाँ। क्लियर है क्या?
ठीक है। तो पोटेंशियल एनर्जी में loss equal to kinetic energy में गेन, तो काइनेटिक एनर्जी में गेन कितना हो जाएगा हाफ, इसके अबाउट I हो जाएगा M L square by three, तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। तो यहां से ओमेगा की वैल्यू हम इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। देखो एम एल से एम एल गया, टू से ये टू टाइम्स गया, तो ये वैल्यू आ गई ओमेगा की value three G by two L का रूट। अब वैल्यू रख दो तो जी की वैल्यू थर्टी, टू इंटू एल, एल की वैल्यू वन मीटर दे रखी है, तो ये आ गया हमारे पास अंडर रूट फिफ्टीन। इसने अंडर रूट में क्या वैल्यू वो पूछिए तो एन की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर फिफ्टीन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। देखें जरा क्या बोला है, shown in the figure is a rigid and uniform one metre long rod. ये हमारे पास एक वन मीटर रिजिड और यूनिफॉर्म रॉड है। A B held in horizontal position, horizontal position में इसको हैंड किया गया है by two strings tied to its ends and attached to the ceiling. ये दोनों स्ट्रिंग है जिनसे इसको बांध के अटैच कर दिया। The rod is of the mass m, rod का मास m है and has another weight of mass 2m hung at a distance of 75 centimetre from A. A से इसको 75 पे देखो स्केलिंग हो रखी है, ये जीरो से 25, 50, 100 तक। The tension in string A, string A में टेंशन पूछा है, तो देखें जरा कि भाई सिस्टम जो है वो इक्विलिब्रियम में है, सस्पेंड हो रखा है, नेट फोर्स जीरो है, नेट टॉर्क जीरो है। तो सिस्टम अगर इक्विलिब्रियम में तो हम किसी भी पॉइंट के अबाउट टॉर्क लिखें ऑलवेज जीरो के इक्वल होगा। क्लियर है क्या? सिस्टम जो है पूरा इक्विलिब्रियम में अगर है तो हम कह सकते हैं किसी भी पॉइंट के अबाउट में टॉर्क लिखो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसके अलावा नेट फोर्स जो है वो भी जीरो होगा। तो ये किसी भी पॉइंट के अबाउट टॉर्क लिखने का जो कॉन्सेप्ट है उससे हम इजीली क्या है बिना ज्यादा वेरिएबल फंसाए डायरेक्ट टेंशन कैलकुलेट कर सकते हैं। आपकी मर्जी, आप ए के अबाउट टॉर्क लिखो, चाहे सेंटर ऑफ मास के अबाउट लिखो, चाहे इस पॉइंट के अबाउट लिखो, चाहे इस पॉइंट बी पॉइंट के अबाउट लिखो, किसी भी पॉइंट के अबाउट लिखो, इस पर नेट टॉर्क जीरो आएगा। बट हमें ए में टेंशन कैलकुलेट करना है, ये वाला टेंशन टी कैलकुलेट करना है, तो यहाँ टेंशन मान लेता हूं टी वन, यहाँ मान लेता हूं टी टू, वेरिएबल्स बढ़ जाएंगे इसलिए मुझे इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट कर लेना चाहिए। उससे क्या होगा, टी टू का टॉर्क तो डायरेक्ट गायब हो जाएगा। क्लियर? तो टॉर्क किसका बचेगा, टी वन का, टू एम का और यहां पर एम जी का। क्लियर? तो केवल टी वन वेरिएबल बचेगा, आसान हो जाएगी जिंदगी। तो हम कह सकते हैं देखो इस पॉइंट बी के अबाउट टी टू का टॉर्क तो जीरो, एम जी का किधर घुमाएगा एंटी क्लॉकवाइज, टू एम जी का भी एंटी क्लॉकवाइज, टी वन का क्लॉकवाइज, और इक्विलिब्रियम में तो इन दोनों के इनके जो टॉर्क आपस में बैलेंस हो रहे होंगे, मतलब टेंशन का टॉर्क कितना हो जाएगा T one into hundred centimetre या बोल दो one metre, T one into one metre, ये बैलेंस हो रहा होगा किससे, इन दोनों के टॉर्क से। तो इसका कितना हो जाएगा एम जी इंटू, यहां से डिस्टेंस हो गई हाफ मीटर प्लस इसका वेट टू एम जी, यहां से डिस्टेंस हो गई ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर मतलब वन बाई फोर, तो ये आ गया M G by two plus M G by two, ये आ गया हमारे पास एम जी। तो टेंशन जो है फर्स्ट स्ट्रिंग में, स्ट्रिंग ए में वो कितनी हो जाएगी हमारे पास, एम जी हो जाएगी। फर्स्ट करेक्ट जो है हमारे पास फर्स्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 देखें जरा क्या बोला है। बोला a uniform cylinder of mass m, uniform cylinder of mass m and radius r to be pulled over a step of height a, ये स्टेप है हाइट a की और a की जो वैल्यू वो रेडियस से कम है, by applying a force F at its centre perpendicular to the plane through the axis of the cylinder on the edge of the step. मतलब ये एक्सिस हो गया, ये हमारे पास इसका एज हो गया, इससे पास होने वाला जो प्लेन है ये, इसके परपेंडिकुलर फोर्स लगाया गया है ये, क्लियर। तो बोला गया है the minimum value of F to lift the cylinder, इस इस सिलेंडर को हमें लिफ्ट कराना है तो उसके लिए मिनिमम वैल्यू पूछी है। तो मिनिमम मैं इसको जस्ट लिफ्ट होने वाली केस की बात कर लेता हूं कि लिफ्ट होने से जस्ट पहले, मतलब ये इक्विलिब्रियम रहा होगा उसको जस्ट बाद। तो ये हमारे पास सिलेंडर, क्लियर, ये सेंटर, यहां लग रहा है एफ, लिफ्ट हो गया, नॉर्मल तो जीरो हो गया। इस पॉइंट के अबाउट देखना, नीचे क्या लगेगा, एमजी लग जाएगा। ये हाइट दे रखी है हमें ए, तो ये हो जाएगी आर माइनस ए, ये है हमारे पास आर। अब देखो इस पॉइंट के अबाउट अगर मैं देखूं तो F का टॉर्क आएगा हमारे पास क्लॉकवाइज सेंस में और mg का टॉर्क आएगा एंटी क्लॉकवाइज सेंस में। बाकी इस पॉइंट पे जो नॉर्मल लगेगा वो तो एसी से पास होगा तो उसका टॉर्क तो जीरो। तो अगर इसको लिफ्ट कराना है तो मैं कह सकता हूं कि टॉ एफ, एफ के टॉर्क की जो वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए किससे, mg के टॉर्क से, ग्रेविटी के टॉर्क से। क्लियर है क्या? Greater than equal to, just मैं क्रिटिकल कंडीशन ले लेता हूं उसकी, तो बैलेंस कराते हैं जरा देखो। तो एफ, एफ का टॉर्क कितना हो जाएगा, एफ आर, एफ साथ में perpendicular distance R, greater than equal to M G का टॉर्क कितना हो जाएगा, तो देखो ये हमारे पास मान लेते हैं ये एंगल थीटा है, तो ये आर, तो ये कितना हो जाएगा आर साइन थीटा, ये कितना हो जाएगा आर साइन थीटा। तो एम जी का टॉर्क आ जाएगा M G into R sine theta. तो एफ की वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन इक्वल होनी चाहिए एम जी साइन थीटा के। क्लियर? तो एफ की वैल्यू इससे इक्वल या इससे ज्यादा होनी चाहिए, तो मिनिमम वैल्यू कितनी आ गई, M G sine theta. Sine theta की वैल्यू निकालते हैं, तो साइन थीटा के इस ट्रायंगल में देखो ये तो हो गया परपेंडिकुलर और ये हो गया हाइपोटेनियस, तो आर तो हो गया हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर आ जाएगा आर स्क्वायर माइनस ये है आर माइनस ए का होल स्क्वायर, आर को अंदर लेकर चले जाओ तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास M G under root R square minus R minus A का whole square upon R square. तो ये मिल जाएगा हमें M G one minus R minus A upon R का। फोर्थ जो है हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यहाँ मैंने सब में स्मॉल एम ले लिया, उसने क्वेश्चन ने कैपिटल एम दे रखा है तो ये कैपिटल एम में आंसर आएगा, है ना। फोर्थ जो है वो हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर 41 देखें जरा, 41 में क्या बोला है, two uniform circular disc are rotating independently. देखो इस तरह के क्वेश्चन जो हैं हमारे पास, मैं लास्ट सेशन में भी इसकी बात कर चुका हूं कि इनमें जनरली गिवन होता है कि भाई दोनों डिस्क जो है हमारे पास सेम डायरेक्शन में घूम रही थी या अपोजिट में घूम रही थी, कुछ भी नहीं अगर दे रखा हो तो आप क्या करते हो, आप पहले सेम डायरेक्शन के लिए चेक करो। तो यहां तो इजीली खैर दे रखा है, इसमें तो ऐसे क्वेश्चन हम इजीली कर सकते हैं। इनके अलावा पिछले 3 साल में सेम तरह का क्वेश्चन जो है आपको 3 से 4 बार देखने को मिलेगा। एक क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं पिछले सेशन में, आज की क्लास में भी देखना है, इस पे 2 से 3 क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं यहाँ पर, तो ध्यान से देखो। बेसिकली अगर आप ऑब्जर्व करोगे ना तो इस सेशन से, इस GuruNEETi की हेल्प से आप ऑब्जर्व कर पाओगे कि भाई किस तरह के पैटर्न के क्वेश्चन जो हैं वो JEE Main में बार बार आते हैं, समझ रहे हो? हाँ भाई, तो क्वेश्चन नंबर 41 देखें, बोला है two uniform circular disc are rotating independently in the same direction, direction same बोल दिया उन्होंने, around the common axis passing through their centres, कि ये हमारे पास क्या हो गया, ये एक इनके सेंटर से पास होने वाला एक्सिस हो गया, क्लियर, और इसके अबाउट ये सेम डायरेक्शन में घूम रही है, ठीक है। The moment of inertia of and angular velocity of the first disc, पहले का I one दे रखा है हमें पॉइंट वन के जी मीटर स्क्वायर, साथ में इसका ओमेगा वन दे रखा है 10, दूसरे का हमें आई टू दे रखा है पॉइंट टू एसआई यूनिट में, ओमेगा टू की वैल्यू दे रखी है 5, clear. At some instant they get stuck together and start rotating as a single system about their common axis with some angular speed, the kinetic energy of the combined system. कि अब क्या किया, शुरुआत में घूम रही थी, अब ये जब ये चिपक गई है तो अब ये कंबाइंड सिस्टम की तरह रोटेट हो रही है, तो सिस्टम का टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 0.3, और कुछ कॉमन वेलोसिटी अचीव कर लेंगी ओमेगा डैश, क्लियर। तो बोला है हमसे the kinetic energy of the combined, देखो कंबाइंड सिस्टम की जो काइनेटिक एनर्जी मैं डायरेक्ट क्या लिख सकता हूं, के ई रोटेशनल हो जाएगी हमारे पास इसका L square upon two I, मतलब एंगुलर मोमेंटम का स्क्वायर अपॉन टू आई। अब एल की वैल्यू हम ऑलरेडी फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि इस सिस्टम में क्या होगा, नेट टॉर्क सिस्टम पे जीरो है, एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहेगा, तो चाहे मैं इसके स्टक होने से पहले निकालूं चाहे बाद में निकालूं, एल की वैल्यू सेम ही आएगी। तो एल की वैल्यू देखो यहाँ से कितनी आ गई, I one into omega one, ये वन आ गया यहाँ से, और यहाँ से I two into omega two ये भी वन आ गया, तो टोटल एंगुलर मोमेंटम कितना हो गया टू, वो भी सेम डायरेक्शन में, तो ये आ जाएगा टू का स्क्वायर अपॉन टू, जे की वैल्यू अब कितनी हो गई पॉइंट थ्री, तो ये वैल्यू आ गई अपने पास टू से टू गया ट्वेंटी बाई थ्री जूल। क्लियर है कि तो स्टिक होने के बाद जो सिस्टम जो है हमारे पास वो ट्वेंटी बाई थ्री जूल से क्या करेगा, रोटेशन कर रहा होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 42।
क्या बोला है? Moment of inertia of a cylinder of mass m, length L and radius r about an axis passing through its center and perpendicular to the axis. Clear है क्या कि ये हमारे पास सिलेंडर, ठीक है, इसके सेंटर से और परपेंडिकुलर एक्सिस, एक्सिस के परपेंडिकुलर से पास होने वाला ये जो एक्सिस है, इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया दे रखा है M R square by four plus L square by twelve. बोला if such a cylinder is to be made by a given a mass of material, कि भाई इसका मास फिक्स कर दिया अब हमने, तो बोला है the ratio L by R for it to have minimum possible I, कि हमें हमने इसका मास फिक्स कर दिया, तो बताओ बेसिकली इस तरह से प्रैक्टिकल क्वेश्चन हो गया कि एल और आर का हम रेशो जो है वो क्या रखें जिससे इस सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिनिमम आए। हमारे पास मास फिक्स है, इसको ठोक के पीट के जैसे भी ये एल और आर की साइज क्या रखी जाए। क्लियर है क्या? तो देखें जरा, तो ये हो गया सिलेंडर जिसकी रेडियस है आर, लेंथ है एल, इसके अबाउट I की वैल्यू दे रखी है हमें M R square by four plus L square by twelve. Mass fix है, तो पहले मैं मास लिख लेता हूं। मास की वैल्यू क्या लिख दोगे? रो इंटू वॉल्यूम, तो rho into pi R square L. Clear? अब देखो इसको मिनिमम वैल्यू चाहिए तो आर और एल दोनों वेरिएबल हैं, तो मैं पूरे के पूरे इस इक्वेशन को किसी एक चीज की टर्म में कन्वर्ट कर लेता हूं, तो मैं एल की टर्म्स में कन्वर्ट कर लेता हूं। तो देखो I equal to क्या लिखा जा सकता है, एम आर स्क्वायर की जगह यहां से क्या लिख सकते हैं, आर स्क्वायर की जगह आप लिख सकते हो m upon rho pi L, यहां पुट कर दो तो one by four m upon rho pi L plus L square by twelve. अब जब ये वैल्यू मिनिमम होगी तब आई भी मिनिमम हो जाएगा, तो मैक्सिमम मिनिमम कंडीशन लगानी है। तो देखो D I by D L क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए मिनिमा के लिए। तो आप डिफ्रेंशिएशन करते हैं, एम बाहर पड़ा हुआ है, m upon four rho pi, one upon L का डिफ्रेंशिएशन एल के रेस्पेक्ट में हो जाएगा minus one upon L square plus इसका हो जाएगा ट्वेल्व बाई ट्वेल्व, तो L by six equal to zero होना चाहिए। तो यहां से देखो ये वैल्यू आ जाएगी m upon four rho pi L square equal to L by six, तो एल क्यूब की वैल्यू आ गई three by two m upon rho pi. मतलब जो भी हमारे पास मैक्सिमा या मिनिमा यहां मिलेगा इस आई का, वो इस वैल्यू पे मिलेगा। अभी तक हमें ये पता नहीं लगा मैक्सिमा मिलेगा या मिनिमा मिलेगा, तो डबल डिफरेंशिएशन करते हैं। तो D two I by D L square करते हैं जरा, अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आ गई तो मिनिमम मिल जाएगा, तो करते हैं जरा डिफरेंशिएशन। तो एम बाहर पड़ा हुआ है, m upon four rho pi minus one upon L square का माइनस को बाहर लेके आ जाओ, वन अपॉन एल स्क्वायर का डिफरेंशिएशन हो जाएगा minus two by L cube plus L by six का हो जाएगा वन बाई सिक्स। अब देखो माइनस इंटू माइनस ये बन गया प्लस, प्लस में साथ में वन बाई सिक्स, तो प्लस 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 हमारे पास क्या दे देगा, प्लस दो पॉजिटिव नंबर्स को, पॉजिटिव क्वांटिटी को जब हम ऐड करेंगे तो पॉजिटिव ही मिलेगा, मतलब डेफिनेटली इस वैल्यू पे हमें आई की मिनिमम वैल्यू मिलने वाली है।
क्लियर है क्या? तो आई की मिनिमम वैल्यू के लिए एल की वैल्यू आ गई हमारे पास। अब हमसे क्या पूछा है, हमसे पूछा एल और आर में रिलेशन, तो क्या करो, तो ये वैल्यू यहां पुट कर दो। तो देखो यहां से वहां से मैं एम की वैल्यू क्या लिख सकता हूं, एम की वैल्यू लिख सकता हूं two rho pi, two rho pi L cube, L cube two rho pi by three, ये आ गई एम की वैल्यू, तो rho pi R square L. तो देखो रो पाई से रो पाई गया, ये आ गया two by three equal to L square R square, एक एल से एल भी गया। हमसे एल अपॉन आर का रेशो पूछा है, तो L upon L square upon R square की वैल्यू आ गई थ्री बाई टू, तो एल अपॉन आर की वैल्यू आ गई रूट थ्री बाई टू। ठीक है, तो इस सिस्टम के लिए मिनिमम आई होने के लिए एल अपॉन आर का रेशो क्या हो जाएगा, root three by two. Clear? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, एल अपॉन आर का रेशो वो हो जाएगा root three by two, third option हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 43। देखें जरा क्या बोला है। बोला a block of mass m equal to 1 kg with velocity slides with velocity v equal to 6 meter per second on a frictionless horizontal surface and collides with a uniform vertical rod. Uniform vertical rod दे रखी है, capital M equal to 2 kg mass की और लेंथ इक्वल टू 1 मीटर की। The rod is pivoted about O and swings as a result of the collision. Collision के बाद में ये ऊपर की तरफ लिफ्ट कर जाती है, रोटेट कर जाती है। Collision making an angle theta, theta rotate कर गई before momentary coming to rest, मतलब यहां से ये मैक्सिमम थीटा तक पहुंची है। If the rod has mass 2 kg and length 1 meter, the value of theta is approximately हमसे क्या है पूछी गई है यहाँ पर। तो देखें जरा कि ये हमारे पास रॉड हो गई इस पॉइंट ओ के अबाउट सस्पेंडेड, जिसकी लेंथ दे रखी है L equal to 1 metre और मास दे रखा है इसका 2 kg। यहां इस पर एक पार्टिकल जो है 1 kg का, स्मॉल एम नाम देता हूं इसको, ये हिट किया है कितने से, 6 मीटर पर सेकंड से। क्लियर? और हिट करने के बाद में स्टिक कर गया, क्लियर, स्टिक कर गया, और ये स्टिक होने के बाद में भी ये जो रॉड है यहां से थीटा एंगल तक रेज कर गई, थीटा पूछा। ठीक है, तो देखो तो यहां स्टिक किया है तो कॉलिजन जो हुआ है वो परफेक्टली इनइलास्टिक हुआ है। लास्ट सेशन में भी हमने इस तरह का एक क्वेश्चन किया था, किया था और मैं तुम्हें बोला था कि देखो जब भी इस तरह के क्वेश्चन हो तो आप क्या कर सकते हो, या तो मान लो पार्टिकल रॉड में स्टिक कर गया, तो पार्टिकल रॉड में स्टिक कर गया तो अब इसका भी मास आएगा पूरे सिस्टम के लिए, तो सेंटर ऑफ मास चेंज हो जाएगा। या मैं कहूंगा कि आप उसको ये मान लो कि वो जिस पॉइंट से स्टिक किया है ना, उसे स्टिक होने के बजाय उसके साथ साथ चल रहा है सेम वेलोसिटी से। कि अगर मैं मान लो ये जस्ट कॉलिजन के बाद में ओमेगा से रोटेट किया तो इसकी वेलोसिटी हो जाएगी ओमेगा एल, तो ये जो पार्टिकल यहां जैसे से स्टिक किया था वो भी कितने से चल रहा होगा, ओमेगा एल से।
अरे भाई मैं मान लो मैं बोल रहा हूं दो पार्टिकल चिपक के साथ चल रहे हैं दो मीटर पर सेकंड से, या मैं कहूं दोनों साथ साथ दो मीटर पर सेकंड से चल रहे हैं, तो एक ही बात होगी। कैसे कि हमारे पास अगर तुम ध्यान से देखो तो परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन क्या बोलता है कि ई की वैल्यू जीरो है, मतलब वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन जीरो है, मतलब दोनों सेम वेलोसिटी से साथ में जा रहे हैं। तो ऐसे भी मान सकते हो। इससे फायदा क्या होगा, थोड़ी सी कैलकुलेशन मिस्टेक होने के चांसेस कम हो जाते हैं। ठीक है, अब देखना जरा यहां, तो हमें थीटा निकालना है। तो देखो, तो पहले तो ओमेगा की बात कर लेता हूं मैं कि जब भाई ये कॉलिजन करेगी तो इस पॉइंट पर लगेगा नॉर्मल आगे और इस वन केजी पर लगेगा नॉर्मल पीछे। सस्पेंशन पॉइंट के अबाउट अगर देखो तो एन का टॉर्क एंटी क्लॉकवाइज एनएल हो जाएगा और इस एन का टॉर्क क्लॉकवाइज में एनएल हो जाएगा, टोटल जीरो। तो पूरे सिस्टम का moment of inertia, sorry angular momentum जो है वो कंजर्व करा सकते हैं। तो कराते हैं जरा। तो कॉलिजन से पहले मोमेंट, एंगुलर मोमेंटम की बात करते हैं, तो रॉड का तो है नहीं, केवल पार्टिकल का है। इसके अबाउट अगर देखो तो ये आ जाएगा आउटवर्ड, तो कितना आ जाएगा M V L, M V L, clear, equal to collision के बाद में अगर बात करूं तो इस पार्टिकल का आप एम वी वी एल ले लेंगे तो एम वी एल हो जाएगा, तो एम वी एल, एल की वैल्यू भी बन रख दी है मैंने। साथ में रॉड का क्या हो जाएगा आई ओमेगा, तो M L square by three into omega. तो यहां से ओमेगा आ गया हमारा, ओमेगा कितना आ गया, ये आ गया five by three omega equal to six, तो ओमेगा की वैल्यू आ गई eighteen by five radian per second. ठीक है, अब देखो ये जो काइनेटिक एनर्जी मिली है इसको लेके रॉड क्या करेगी, रोटेट करेगी और एक्सट्रीम पोजीशन तक जा रही है। तो मैं कह सकता हूं एक्सट्रीम पोजीशन पे पहुंचने पर इसकी कंप्लीट काइनेटिक एनर्जी है जो सिस्टम की, वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। क्लियर। तो रॉड का जो सेंटर ऑफ मास देखना, अभी वो पहले यहां था, रॉड का सेंटर ऑफ मास पहले यहां था एल बाई टू पर, अब कहां पहुंच गया, यहां पहुंच गया एल बाई टू पर। तो कितना ऊपर गया, इतना ऊपर गया एच वन। ये एल बाई टू है तो ये वाली जो हाइट है ये आ गई L by two cos theta, तो एच वन की वैल्यू आ गई हमारे पास एल बाई टू में से L by two cos theta subtract कर दे तो ये आ गई एच की वैल्यू। साथ में अगर तुम देखो तो जो पार्टिकल है वो कहां पहुंचा, पार्टिकल पहले यहां एल पे था, अब वो ऐसे एल पे हो गया, तो ये हाइट कितनी हो गई, ये हाइट हो गई एल कॉस थीटा। तो इसका जो राइज हुआ ना पार्टिकल का एच टू, वो आ गया L one minus cos theta. तो एनर्जी कंजर्वेशन लगाते हैं कि काइनेटिक एनर्जी में लॉस है जो पोटेंशियल एनर्जी में गेन के इक्वल हुआ है, तो काइनेटिक एनर्जी में लॉस कितना हुआ, तो काइनेटिक एनर्जी देखो पार्टिकल की कितनी है, half M V square, V की वैल्यू लिख सकते हैं ओमेगा आर, ये तो आगे पार्टिकल की, रॉड की कितनी हो जाएगी, हाफ आई, आई की value M L square by three, तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। ये कन्वर्ट हुई है पोटेंशियल में, तो पार्टिकल कहां पहुंचा, एस टू पहुंचा, तो पार्टिकल के लिए गेन कितना आया, एम जी एच, एल की वैल्यू वन, तो one minus cos theta, clear. साथ में रॉड के लिए गेन कितना आया, तो उसके लिए गेन आया हमारे पास एम जी, उसके लिए one by two one minus cos theta. अब इसको सॉल्व करके इजीली थीटा यहां से कैलकुलेट किया जा सकता है, ठीक है। तो देखें जरा, तो ये आ गया हमारे पास 18 स्क्वायर बाई 25 50 हो जाएगा ये, प्लस 18 स्क्वायर 2 से 2 गया बाई ये हो जाएगा 25 75 इक्वल टू 2 से 2 गया, ये आ गया two G one minus cos theta, ठीक है। तो बेसिकली उधर 20 बन गया, तो इधर आ गया 80 का स्क्वायर, इसमें से मैं ले लेता हूँ 25 कॉमन, तो one by two plus one by three, अब जस्ट कैलकुलेशन है, equal to twenty one minus cos theta, ठीक है। तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास 18 स्क्वायर बाई 25, इधर से 20 भी डिवाइड हो जाएगा, इंटू ये हो गया five by six equal to one minus cos theta, ठीक है। 5 से ये गया हमारे पास 4 टाइम्स, इसको लिख दूं मैं 18 इंटू एटीन, सिक्स से ये गया 3 टाइम्स, साथ में ये गया 2 से 9 टाइम्स, ये 2 टाइम्स, तो आ गया twenty seven by fifty equal to one minus cos theta, या कॉस थीटा की यहां से वैल्यू आ जाएगी twenty three by fifty. Solve करते जरा इसको फर्दर, तो आएगा zero point zero point four six, ये आ गई कॉस थीटा की वैल्यू। अब हमें थीटा निकालना है, कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आएगा जीरो पॉइंट फोर सिक्स। अब देखें जरा आगे ऑप्शन देखते हैं जरा, कॉस थीटा आया है जीरो पॉइंट फोर सिक्स और हमें पता है कॉस थीटा की वैल्यू जीरो से लेकर नाइनटी तक जाने पर डिक्रीज होती है और कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है पॉइंट फाइव, क्लियर। तो पॉइंट फोर सिक्स चाहिए तो पॉइंट फाइव से थोड़ा सा कम चाहिए, तो हमें आगे जाना पड़ेगा, तो आंसर जो आएगा वो सिक्सटी से थोड़ा सा ज्यादा आएगा। इसने यही पूछा है थीटा का लगभग मान क्या है, तो, तो सिक्सटी से थोड़ा सा ज्यादा हमारे पास सेकंड ऑप्शन 63 डिग्री आंसर हो जाएगा। क्लियर है क्या? वैसे मैं कहूंगा देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन में जो है लगभग पूछा है, इससे थोड़ा सा डिफरेंस है, इसको तुम 63 दे सकते हो, वरना जनरली ऐसे क्वेश्चन में जो वैल्यू तुम्हें याद नहीं रहती उनके क्या है वैल्यू डाटा जो है वो गिवन किया जाता है, क्लियर। बट यहाँ इजीली तुम कंपेरिजन कर सकते हो कि भाई थोड़ा सा ज्यादा है तो इसलिए थोड़ा सा एंगल में डिफरेंस देखने को मिलेगा, इसलिए तुम आंसर बता सकते हो। आगे देखें, वरना अगर जरूरत पड़ी है एग्जैक्ट वैल्यू की तो वहां क्वेश्चन में गिवन की होगी। क्वेश्चन नंबर 44 की तरफ बढ़ते हैं।
44 में क्या बोला है, a person of 80 kg mass is standing on the rim of a circular platform of mass 200 kg rotating about its axis at 5 revolution per minute. कि ये हमारे पास क्या है, एक सर्कुलर प्लेटफॉर्म जिसकी रेडियस are, मास है कैपिटल एम इक्वल टू 200 kg। इसके एज पर यहां एक पर्सन खड़ा हुआ है small m equal to 80 kg mass का, और ये जो है रोटेट कर रही है किसी फ्रीक्वेंसी एफ वन से। क्लियर। अब क्या हुआ, पर्सन चलते हुए सेंटर की तरफ आ गया, तो अरेंजमेंट ये हो जाएगा कि पर्सन पहुंच गया यहां, तो इसके लिए फ्रीक्वेंसी पूछिए अब कितनी होगी। तो देखो पूरे सिस्टम पे नेट टॉर्क जो है एक्सटर्नल वो जीरो हो गया, तो हम इजीली क्या कर सकते हैं, एंगुलर मोमेंटम कंजर्व करा सकते हैं। भाई नेट फोर्स कैसे, टॉर्क कैसे जीरो हो गया, कि जब ये आगे आ रहा होगा यहां कहीं तो ये इस पे लगा रहा होगा पीछे की तरफ फोर्स, इस पे लग रहा होगा आगे की तरफ फोर्स, और दोनों के दोनों फोर्स की जो लाइन ऑफ एक्शन है वो सेंटर से पास हो रही होगी, तो दोनों का टॉर्क जीरो। क्लियर। तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व हो जाएगा। तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व कराते तो हम बोल सकते हैं L one equal to L two, initial equal to final. तो इनिशियल की बात करें तो इनिशियली रॉड का कितना, छड़ का प्लेटफॉर्म का कितना हो जाएगा, M R square by two omega, plus इस मैन का कितना हो जाएगा, M R square into omega. Finally अगर बात करें तो मैन का तो जीरो क्योंकि एक्सेस पे पहुंच गया, तो ये M R equal M R square equal to omega two. Clear, क्योंकि सर्कुलर प्लेटफॉर्म में डिस्क की तरह होगा वो। तो ऐसा देखो रिलेशन क्या आ गया, ये आ गया अपने पास आर स्क्वायर तो सब में से उड़ा देते हैं, ये बच गया M one by two omega one, omega one को लिख दो two pi F one plus small m omega two को लिख दो, ओमेगा वन को लिख दो two pi F one equal to M by two omega two को लिख दो two pi F two. F two में रिलेशन निकालना है, two pi two pi two pi गया, अब वैल्यू रख देते एम वन की वैल्यू टू हंड्रेड, तो two hundred by two hundred F one, F one की वैल्यू दे रखी है हमें, इनिशियली फ्रीक्वेंसी दे रखी है फाइव, प्लस एम टू की वैल्यू एटी इंटू एफ वन की वैल्यू फाइव, ठीक है, कैपिटल एम की वैल्यू टू हंड्रेड, तो ये हो गया हंड्रेड, एफ टू कैलकुलेट करना, जस्ट वैल्यू पुट किया है, तो ये हो गया हमारे पास फाइव हंड्रेड और ये हो गया फोर नाइन हंड्रेड बाई हंड्रेड, ये आ गया एफ टू। तो फ्रीक्वेंसी जो है ना आफ्टर पर्सन जो है वो सेंटर पे पहुंच जाएगा, उसके बाद में नाइन आरपीएम हो जाएगी, तो फोर्टी फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास नाइन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर forty five. Forty five number question देखिए क्या बोला है, बोला ये हमारे पास a uniform rod of length L is pivoted at one one of its end on a vertical shaft of negligible radius. Clear है, ये वर्टिकल शाफ्ट है जिसकी कोई रेडियस नहीं है, ठीक है।
When the shaft rotated at angular speed omega, the rod, rod makes an angle theta with it. कि जब इसको हमने ओमेगा से घुमाया तो इससे जो रॉड लगी हुई है ना, ये थीटा एंगल बना लेती है। To find theta, equate the rate of change of the angular momentum direction going into the air paper, ये वैल्यू दे रखी है about the centre of mass to the torque provided by the horizontal and vertical forces F S and F B. कि भाई सिस्टम पे जो भी हॉरिजॉन्टल वर्टिकल फोर्स लग रहे होंगे उनको एफ एच एफ बी नाम दे दिया है। The value of theta calculate करनी है। ठीक है भाई, देखना जरा क्या कहानी है कि ये हमारे पास रोटेशन एक्सिस और ये है रॉड। इसको हमने क्या किया, इसके अबाउट ओमेगा से घुमाया तो ये थीटा बना और थीटा की वैल्यू पूछी है, कोई दिक्कत नहीं है। बेसिकली ये हमारे पास एक कॉनिकल पेंडुलम जैसा केस हो गया, वहां पार्टिकल कर रहा होता तो यहां रॉड कर रही है। क्लियर? अब देखो, अगर मैं इसी के रोटेटिंग फ्रेम में बैठ जाऊं तो मेरे को रॉड जो है वो किस पे दिखाई देगी, इक्विलिब्रियम में दिखाई देगी। क्लियर? तो देखो, तो इसी के रोटेशन फ्रेम में बात करता हूं। इस पॉइंट पर मैं बैठ गया रोटेटिंग फ्रेम में, तो with respect to rotating frame देखना इस पे क्या लगेगा, हर एक पॉइंट पे आगे की तरफ लगेगा centrifugal DM omega square R, साथ में सेंटर ऑफ मास पे क्या लग रहा होगा नीचे एमजी, यहां लग रहा होगा इधर कहीं इस पूरी की पूरी रॉड का effective tension T. Clear? Point of suspension पे हिंज फोर्स भी हो सकते हैं। इस पॉइंट के अबाउट देखना, क्लियर? इस पॉइंट पे अगर मैं इनर्शियल फ्रेम में देख रहा हूं तो मेरे को क्या दिखाई देगी, इक्विलिब्रियम में, तो नेट फोर्स भी जीरो, नेट टॉर्क भी जीरो। नेट टॉर्क भी जीरो मतलब एमजी का जो टॉर्क है उतना ही टॉर्क इन सेंट्रीफ्यूगल का होना चाहिए। क्लियर? क्योंकि टी और हिंज फोर्स का टॉर्क तो इसी ओ पॉइंट के अबाउट जीरो हो गया। तो मैं क्या कर सकता हूं, एमजी के टॉर्क को और इस सेंट्रीफ्यूगल के टॉर्क को क्या करूं, बैलेंस कर दूं, तो इजीली मेरे पास थीटा आ जाएगा। तो मैं वही करने वाला हूं। तो देखो ये सेंटर ऑफ मास, इस पे तो लग गया एमजी, ये एंगल थीटा है, ये पूरी लेंथ एल है तो ये हो जाएगी एल बाई टू। इस ओ पॉइंट के अबाउट बात करता हूं, ठीक है, ये ओमेगा से रोटेट कर रही है, मैं नॉन इनर्शियल फ्रेम में देख रहा हूं। इनर्शियल फ्रेम में देखोगे तो इस पे सेंट्रीपिटल हिंज फोर्स सब का रिजल्ट कुछ ना कुछ आ रहा होगा, क्योंकि सर्कुलर मोशन हो रहा है, बिना फोर्स के तो होगा नहीं, बट नॉन इनर्शियल फ्रेम में इक्विलिब्रियम में दिखेगी ऑल the time. ठीक है, तो एमजी का टॉर्क कितना हो गया, ये थीटा, इधर कंप्लीट आ जाएगा एमजी कॉस थीटा, इधर आ जाएगा एमजी साइन थीटा। क्लियर? तो एमजी का तो क्लॉकवाइज सेंस में टॉर्क आ गया mg tau mg equal to tau, centrifugal करना है मेरे को, तो टॉ एमजी तो मेरे पास क्या मिल गया, M G L by two sine theta. अब सेंट्रीफ्यूगल का और निकाल के इसके इक्वल कर दूंगा, तो देखो सेंट्रीफ्यूगल का निकाल, तो सेंट्रीफ्यूगल के लिए क्या करते हैं, सेंट्रीफ्यूगल के लिए क्या कर रहा हूं मैं कि यहां से एक्स पे जाके dx का मैंने एक एलिमेंट ले लिया जिसका मास हो जाएगा dm equal to per unit length mass m by L into dx। Clear? ये dm जो है इसके अबाउट ओमेगा से घूम रहा है, ये इसकी रेडियस हो गई r, ये थीटा है तो रेडियस की वैल्यू आ जाएगी x sin theta. तो इस पे लगने वाला सेंट्रीफ्यूगल हो जाएगा dm omega square r, r की वैल्यू x sin theta. ये हो गया इस पे लगने वाला सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। क्लियर? अब हर जगह अगर तुम देखो तो x वेरी कर रहा है तो हर जगह सेंट्रीफ्यूगल की फोर्स की वैल्यू वेरी कर रही है, तो उसका टॉर्क भी वेरी करेगा, इंटीग्रेशन से निकलना था। क्लियर? तो देखो इस पॉइंट के अबाउट इस फोर्स का टॉर्क निकालते हैं, तो ये लेंथ हो गई x, ये थीटा, तो ये थीटा, ये 90 माइनस थीटा, ठीक है, ये थीटा, ये थीटा 90 माइनस थीटा, तो ये थीटा हो जाएगा। तो इसका इधर कंपोनेंट आ जाएगा, इसको डीएफ नाम दे दूं, तो डीएफ का इधर कंपोनेंट आ जाएगा डीएफ कॉस थीटा। तो इस डीएफ का ओ के अबाउट टॉर्क क्या लिखा जाएगा, डी टॉ, वो हो जाएगा एक्स डीएफ, तो एक्स डीएफ, तो एक्स इंटू डीएफ की वैल्यू रख दो, डीएम है M by L D X omega square x sine theta, साथ में सॉरी डीएफ कॉस थीटा ना, एक्स डीएफ कॉस थीटा, तो यहाँ एक्स ये डीएफ की वैल्यू हो गई, साथ में बाहर कॉस थीटा पड़ा हुआ है, तो ये आ गया डी टो। तो टोटल टॉर्क क्या आ जाएगा इसका इंटीग्रेशन, तो इसको एक साथ में लिख लेते हैं, तो M by L omega square तो constant, sine theta cos theta constant, अंदर बच गया x x x square d x, integration x की लिमिट कहां से कहां तक हो सकती है, जीरो से एल तक, लेंथ है ये। तो ये टॉर्क आ गया हमारे पास M by L omega square sine theta cos theta, x square का integration x cube by three, limit put करोगे तो ये बन जाएगा L cube by three. Clear? तो ये वैल्यू जो है इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वो एमजी के टॉर्क को बैलेंस कर रही होगी। तो मैं कह सकता हूं M G L by two sine theta balance हुआ होगा इससे, जो कि वैल्यू कितनी है हमारे पास M omega square L square by three sine theta cos theta. ठीक है, तो देखो एम से एम गया, एक एल से एक एल गया, साइन थीटा से साइन थीटा गया, तो कॉस थीटा की वैल्यू आ गई हमारे पास three G by two omega square L. तो ये हमारे पास क्या रहा होगा, थीटा का रिलेशन आ गया three G by two omega square L. तो करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारे पास cos theta equal to three G by two omega square L, third option correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 46। देखें जरा क्या बोला है।
क्वेश्चन पढ़े, क्या बोला है, and massless equilateral triangle E F G of side A as shown the figure. ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसका तो कोई मास है नहीं। Has three particles of mass m situated at its vertices. इसके वर्टिसेस पे यहां पर क्या है, ये मास रखे हुए m m m। Clear. The moment of inertia of the system about the line EX, इस EX के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है हमारे पास perpendicular to EG in the plane of EFG, इसी के प्लेन में बताना है, वो n by twenty M A square आया तो n की वैल्यू पूछिए। तो देखो जरा, ये पॉइंट तो इसी से पास हो रहा है तो इसका तो जीरो, इससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस a हो गई तो moment of inertia M A square, इसका बचा ये है हमारे पास क्या a। अब सिमेट्री से तुम साफ साफ बोल सकते हो इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये डिस्टेंस कितनी रही होगी, a by two रही होगी, तो इसके लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ गई ए बाई टू, तो इसका कितना हो जाएगा एम ए बाई टू का होल स्क्वायर, तो ये आ गया हमारे पास M A square plus M A square by four, या बोल दो five by four M A square. अब हमें नीचे ट्वेंटी बनाना है तो इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो twenty five by twenty M A square, तो ऊपर एन की वैल्यू क्या रही होगी, यहाँ ट्वेंटी फाइव रही होगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बोला of circular disc of mass m and radius r is rotating about its axis with angular speed omega one. If another stationary disc having radius r by two and same mass is dropped coaxially onto the rotating disc, gradually both discs attain constant angular speed. Same तरह का तीसरा सवाल आ गया है। The energy loss in this process is P percent, P की वैल्यू पूछी है। समझने जरा क्या कहानी हो रही है कि ये डिस्क है, इस एक्सिस के अबाउट घूम रही है, मास है m, radius r, तो आई की वैल्यू हो गई m r square by two, omega one से घूम रही है। अब क्या किया, इसी पे हमने एक डिस्क और गिरा दी, क्लियर, एक डिस्क और गिरा दी जिसका मास तो है एम ई, रेडियस है आर बाई टू, तो एम आर बाई टू का होल स्क्वायर बाई टू, तो ये बन गया one by four M R square by two, मतलब आई बाई फोर। तो अगर पहली वाली का आई था तो इसका आई बाई फोर है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, क्लियर। अब इसको गिरा दिया इस पे, तो अब जैसे इसको गिराओगे साथ में तो ये कॉमन एंगुलर वेलोसिटी अचीव कर लेंगी, और सेम तरह से हम बोल सकते हैं इसमें एंगुलर मोमेंटम कंजर्व हो जाएगा, क्योंकि टोटल टॉर्क जो है वो एक्सटर्नल वो जीरो हो गया, तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व हो जाएगा। तो बोला इस प्रोसेस में बताओ कितनी काइनेटिक एनर्जी में लॉस हुआ है, ठीक है भाई। तो देखो तुम यहां अगर बात करें तो यहां एंगुलर मोमेंटम कितना है, एंगुलर मोमेंटम है इसका आई इंटू ओमेगा, क्लियर। पहले भी इतना था, बाद में भी इतना रहेगा। मैं जरा फिर से बना देता हूं इसको।
देखो कि पहले ये इसका आई था, ओमेगा वन से घूम रही है, उसके बाद इसका, इसका तो आई, एक और जो रखी है उसका आई बाई फोर हो गया, तो टोटल आ गया I net five I by four. Clear? Angular momentum conserve रहेगा। बोला है कितना एनर्जी में लॉस हुआ है, तो देखो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी L square upon two I initial. Final की अगर बात करें तो फाइनली भी एंगुलर मोमेंटम एल ही है, तो उसके लिए क्या हो जाएगी L square upon two I final. तो एनर्जी में लॉस कितने का आएगा, देखो तो मैं लिखूँगा डेल्टा के ई, वो आ जाएगा final energy L square upon two I final minus initial energy L square upon two I initial upon initial energy L square by two I initial into hundred. इससे आ जाएगा हमारे पास परसेंटेज चेंज। तो देखो एल तो सब में से गया, टू भी गया, तो ये बच गया one upon I final minus one upon I initial upon one upon I initial into hundred. One upon I initial का डिवाइड कर दो इसमें, तो ये बन जाएगा I initial upon I final minus one into hundred. ये आ गया परसेंटेज लॉस। अब वैल्यू रख दो, आई इनिशियल की वैल्यू कितनी थी, आई इनिशियल की वैल्यू थी हमारे पास आई, फाइनली कितना हो गया five I by four minus one into hundred. तो ये आ गया माइनस का one by five into hundred, मतलब माइनस ट्वेंटी परसेंट। तो ट्वेंटी परसेंट का काइनेटिक एनर्जी में चेंज आया है माइनस में, मतलब ट्वेंटी परसेंट लॉस हुई है, तो पी की वैल्यू यहाँ हो जाएगी हमारे पास ट्वेंटी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट। देखें जरा क्या बोला है इसमें। बोला ABC is a plane lamina of the shape of an equilateral triangle where DE are mid point of AB and AC, G is the centre. इस तरह का क्वेश्चन अपन ऑलरेडी कर चुके हैं, वहाँ अपन ने यूनिट से किया था, यूनिट एंड डायमेंशन से, के एम स्क्वायर मान के, यह इसको पूरा इंटीग्रेशन से करेंगे। Moment of inertia of lamina about an axis passing through G and perpendicular to the plane is about ABC is I naught. कि अभी अगर बात करूँ तो सेंट्रोइड के अबाउट जो है पूरे सिस्टम का कितना है, आई नोट है। अब एडीई पार्ट को कट कर दिया तो जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो बोला गया N I naught upon sixteen है, एन की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। क्लियर? देखें जरा, तो ये हमारे पास ये ट्रायंगल हो गया। तो पहले तो मैं इसके लिए सेंटर ऑफ मास के अबाउट जो है मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करता हूं, तो ज्यादा कैलकुलेट करना पहले इस एक्सिस के अबाउट रहेगा, इजी रहेगा, तो मैं इसके अबाउट कैलकुलेट कर लेता हूं। तो देखें यहां से क्या करूं मैं, एक्स वाई पे जाके यहां से क्या करें, वाई पे जाके dy का ये एलिमेंट ले लेते हैं, dy thickness, और ये जो लेंथ है वो हो जाएगी x।
क्लियर, एक्स हो गई। तो इसका एरिया हो गया डी ए, वो हो जाएगा एक्स डी वाई। साथ में वाई और एक्स में रिलेशन निकालें तो देखो ये पूरा का पूरा एंगल क्या है 60, तो ये हो जाएगा 30, तो टेन थर्टी की वैल्यू लिखी जा सकती है x by two upon y. तो यहां से वाई की वैल्यू आ गई root three x by two, तो डी वाई की वैल्यू आ गई root three by two d x. अब लिखते हैं जरा मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो इसके अबाउट इस रॉड की बात करते हैं, तो पहले तो इस रॉड का सेंटर ऑफ मास के अबाउट देखो, तो क्या लिखोगे डीएम, लेंथ है रॉड की एक्स, तो x square by twelve plus पर पैरेलल एक्सिस थ्योरम से इस पॉइंट ओ के अबाउट क्या हो जाएगा, हो जाएगा डीएम वाई स्क्वायर। ये आ गया डी आई ओ के अबाउट। क्लियर, आगे सॉल्व करते हैं। तो डी आई की वैल्यू डीएम को बाहर निकाल लो, डीएम की वैल्यू लिख देंगे अपन sigma D A bracket x square by twelve plus y square, y square की वैल्यू यहां से पुट कर देते हैं तो three by four x square. Clear, आगे सॉल्व करते हैं इसको। तो डी आई की वैल्यू आ गई, सिग्मा को हम लिख सकते हैं टोटल मास अपॉन इसका एरिया, ट्रायंगल का area root three by four A square, या ए की साइड मान ली है मैंने। क्लियर, सिग्मा डी ए की वैल्यू ये है एक्स डी वाई, और डी वाई को हम लिख सकते हैं root three by two d x, पूरा का पूरा मैंने एक्स में कन्वर्ट कर लिया। ठीक है, इसको मैं ऊपर नीचे, इसको ऊपर नीचे थ्री से मल्टीपल कर दूं तो ये बन जाएगा ट्वेल्व, ये बन जाएगा नाइन, ये बन जाएगा टेन बाई ट्वेल्व, मतलब five by six x square. अब पूरी इक्वेशन एक्स में आ गई। क्लियर, तो देखो रूट थ्री से रूट थ्री गया, डी आई की वैल्यू आ गई हमारे पास two m upon A square x cube d x five by six, integration x की लिमिट, एक्स की लिमिट देखो जब इसको ऊपर लेके जाएंगे तो एक्स जीरो लेंथ की रॉड हो जाएगी, नीचे लेके आएंगे तो ए साइड की लेंथ हो जाएगी, तो जीरो से ए, तो आई की वैल्यू आ जाएगी यहां से five m by a square, two से डिवाइड किया थ्री, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन एक्स क्यूब का इंटीग्रेशन हो जाएगा एक्स की पावर फोर बाई फोर, तो ये आ जाएगा ए की पावर फोर बाई फोर। तो आई की वैल्यू आ गई हमारे पास m a square five m a square by twelve. ये जी के अबाउट नहीं है, ये ये वर्टिसेस के अबाउट है, जो उसका कोई भी एक कॉर्नर है इक्वल ट्रायंगल का। हमें सेंटर ऑफ मास के अबाउट कैलकुलेट करनी है। तो देखें इसके लिए इसके अबाउट तो ये वैल्यू आ गई आई, ये सेंटर हो गया, ये ए है तो ये डिस्टेंस जो है सेंटर के लिए होती है हमारे पास ए बाई रूट थ्री, और ये कितनी होती है a by two root three. कि ज्योमेट्रिक सेंटर जो है वो इस मीडियन को टू रेशो वन में डिवाइड करता है, तो ये वैल्यू हम इजीली निकाल सकते हैं। तो देखो आई की वैल्यू क्या लिखी जाएगी, लिखी जाएगी I C O M plus M perpendicular distance a by root three का होल स्क्वायर। ये हमें पता है five by twelve m a square है, equal to I C O M calculate करना है प्लस एम, ये हो जाएगा एम ए स्क्वायर बाई थ्री। तो आई सी ओ एम या बोल दो ज्योमेट्रिक सेंटर के अबाउट कितना आ जाएगा, five by twelve minus one by three equal to into M A square. तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास, देखो फाइव बाई ट्वेल्व, इसको फोर से मल्टीपल कर दे तो four by twelve M A square, तो ये आ गया M A square by twelve. मतलब इसी भी हमारे पास एक इक्विलेटरल ट्रायंगुलर सीट के लिए ज्योमेट्रिक सेंटर बोल दो या सेंटर ऑफ मास के about moment of inertia M A square by twelve होता है। क्लियर है क्या? ये तो हमने इंटीग्रेशन से निकाल लिया। वैसे ऐसे रिजल्ट जो है तुम्हें याद रखने होते हैं, मैं कहूंगा ऐसे रिजल्ट जो है वो स्टैंडर्ड रिजल्ट जो है जो काम आते हैं वो याद रखें ताकि इतनी कैलकुलेशन ना करनी पड़े। ठीक है, अब हमसे क्या पूछा है, हमसे पूछा है इस पार्ट को हटाने के बाद मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो देखें, हाँ भाई, तो देखो हम क्या कर सकते हैं, हम प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन लगाए थे कि भाई इस पोर्शन को ही तो हटाया है, तो आप क्या करो टोटल में से इस एक्सिस के अबाउट, इस एक्सिस के अबाउट टोटल में से केवल इस सीट का हटा दो, तो पूरे के पूरे का कितना हो जाएगा, पूरे का पूरे का तो हो जाएगा हमारे पास ज्योमेट्रिक सेंट्रल के अबाउट कितना आया था अभी M A square by twelve. Clear. अब इसमें से सीट का और हटा देते हैं, तो सीट का कितना आएगा, देखो जो कटिंग वाले पार्ट का है, इसकी अगर बात करूं तो ये मिड पॉइंट है, तो ये हो जाएगा ए बाई टू। क्लियर, उस ट्रायंगल की साइड कितनी हो जाएगी ए बाई टू। तो उसके लिए सेंटर से वर्टेक्स से उसके सेंटर की जो डिस्टेंस है ये हो जाएगी उसकी साइड बाई रूट थ्री। बड़े ट्रायंगल के लिए ये डिस्टेंस है ए बाई रूट थ्री, तो दोनों के ज्योमेट्रिक सेंटर्स के बीच की सेपरेशन कितना आ जाएगा A by root three minus A by two root three, तो ये आ गया ए बाई टू रूट थ्री। अब देखो पूरे का मास एम है, तो ये जो सीट है थ्री या फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो सकती है, तो इसका पार्ट एम बाई फोर है। तो मैं इस कटे हुए पार्ट का अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखूं तो देखो क्या लिख सकता हूं, ये हम लिख सकते हैं मास कितना है एम बाई फोर, ये फॉर्मूला लगा रहा हूं बस मैं, एम बाई फोर, साइड है इसकी ए बाई टू का स्क्वायर बाई ट्वेल्व। ये तो आ गया इसके ज्योमेट्रिक सेंटर के अबाउट, हमें जी के अबाउट निकालना है तो प्लस पैरेलल एक्सिस थर्मल लगा दें, तो plus mass M perpendicular distance A by two root three का होल स्क्वायर। क्लियर, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास, देखो एम ए स्क्वायर ये हो जाएगा sixteen into twelve plus M A square twelve into four. ये आ गई कट किए गए पार्ट का जी के अबाउट। अब हमें निकालना है क्या, रिमेनिंग पार्ट का। तो रिमेनिंग पार्ट के लिए क्या करें, टोटल में से कट हुए ए का सब्ट्रैक्ट कर दो, तो हमारे पास रिमेनिंग का क्या आ जाएगा, रिमेनिंग का आ जाएगा टोटल, तो ये पहले तो ये था आई नोट, क्लियर, तो रिमेनिंग का आ जाएगा हमारे पास टोटल माइनस कट किया हुआ, तो कट किया हुआ कितना है, ये हमारे पास M A square by sixteen into twelve minus M A square by twelve into four. Solve कर लो इसे, तो एम ए स्क्वायर तो आ गया common, L C M sixteen into twelve, तो यहाँ आ जाएगा सिक्सटीन माइनस वन, ये आ जाएगा हमारे पास थ्री, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास, देखो सिक्सटीन में से फोर गए, एक मिनट, फोर से गया, ट्वेल्व से गया, फोर से फोर टाइम्स, ये आ जाएगा फोर, तो ये आ जाएगा eleven upon sixteen twelve M A square. ये आ गया कटे हुए पार्ट, रिमेनिंग पार्ट का नेट मोमेंट ऑफ इनर्शिया। अब इसको आई नोट के टर्म्स में कन्वर्ट करना है, तो आई नोट है M A square by twelve, तो M A square by twelve की जगह आई नोट रख दो, तो ये आ गया eleven by sixteen I naught. Clear है क्या? तो इसने यही बोल रखा है एन अपॉन सिक्सटीन में एन की वैल्यू क्या है, तो इलेवन रही होगी। ओके, मैं जैसे कहूंगा वैसे ट्रायंगुलर जो है हमारे पास इस तरह के स्टैंडर्ड रिजल्ट्स को आपको याद रखें तो बहुत ज्यादा सही रहेगा। देखो कितना टाइम कंज्यूम हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, बोला for a uniform rectangular sheet shown in the figure the ratio of moment of inertia about the axis perpendicular to the sheet and passing through O and O dash, कि इस O के अबाउट और O dash के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया उसका रेशो पूछा है। तो देखो इस साइड को मैं नाम देता हूं L, इसको नाम देता हूं B, clear. तो देखो O के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा रेक्टेंगुलर शीट के लिए वो क्या आएगा, वो आएगा M L square by twelve plus B square by twelve. ये तो आ गया O के अबाउट, क्लियर है क्या? अब अगर O dash के अबाउट देखें तो ये देखो ये लेंथ एल बाई टू, ये बी बाई टू, तो ये हो जाएगी डी, डी की वैल्यू आएगी under root L by two का whole square plus B by two का होल स्क्वायर। तो आई ओ पता है centre of mass, I O dash निकालना है, तो आई ओ डैश की वैल्यू आ जाएगी I C O M parallel axis theorem से प्लस एम डी स्क्वायर, और डी की वैल्यू ये है। क्लियर? सॉल्व करते जरा इसको, तो ये बन गया कितना, one by twelve M L square plus B square, ये बन गया कितना M L square plus B square तो कॉमन आ गया, one by twelve plus one by four बच गया, इसको थ्री से ऊपर नीचे मल्टीपल कर दो तो ये बन जाएगा थ्री, ये बन जाएगा ट्वेल्व, तो ये बेसिकली फ्रैक्शन बन गया फोर बाई ट्वेल्व मतलब one by three M L square plus B square. हमसे इनका रेशो पूछा है ओ अपॉन ओ डैश, तो देखो I O upon I O dash का रेशो क्या आएगा, आई ओ में तो क्या आ रहा है वहां पर टर्म वन बाई ट्वेल्व आ रहा है, ओ डैश में क्या बन रहा है वन बाई थ्री, तो ये रेशो आ गया हमारे पास वन रेशो फोर, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखें जरा।
क्या बोला है? Consider two cylinders, two uniform disc of same thickness and different radius r and alpha r, made of same material, material same है उनका, मतलब रो सेम हो गया, उनकी डेंसिटी सेम हो गई। If the ratio of their moment of inertia I1 and I2 respective about their axis are I1 ratio I2, तो अल्फा की वैल्यू पूछिए। तो भाई ये हमारे पास डिस्क है, ठीक है, और सेम थिकनेस है सबकी। मैं मान लेता हूं टी थिकनेस रेडियस आर, तो इसका मास क्या हो जाएगा, rho into volume pi r square into T. Clear है क्या? ये आ गया इसका मास। तो रोटेशन एक्सिस के अबाउट, इसके एक्सिस के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा M R square by two. M की वैल्यू आप पुट कर देते हैं तो रो पाई आर की पावर फोर टी बाई टू। अब दोनों डिस्क के लिए अगर देखो तो रो सेम बोला है, थिकनेस टी सेम है, केवल रेडियस क्या है डिफरेंट, तो मैं बोल सकता हूं उनके मोमेंट ऑफ इनर्शिया रेडियस की पावर फोर के प्रोपोर्शनल होंगे। तो I one ratio I two की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास R one by R two की पावर फोर, जो कि हमें दे रखा है वन रेशो सिक्सटीन। और आर वन are to क्या दे रखे हैं, एक आर है दूसरा अल्फा आर, यह आ गया वन रेशो सिक्सटीन। तो यहां से अल्फा की वैल्यू साफ साफ देख सकते हैं क्या आ जाएगी, टू आ जाएगी। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बोला a person of mass m is sitting on a swing of length L and swinging with an angular amplitude theta naught. If the person stands up when the swing passes through its lowest point, the work done by him, assuming that his center of mass moves by a distance L and L is very very less than capital L. ठीक है भाई, तो वर्क पूछा है भाई पर्सन, समझना जरा क्या करना है। ये कहानी क्या हो रही है कि यहां से कैपिटल एल लेंथ का एक, एक पेंडुलम टाइप है हमारे पास, स्विंग है, ये हमारे पास कैपिटल एम मास का पर्सन है, क्लियर, इस पे स्विंग कर रहा है, एम्पलीट्यूड है इसका थीटा नॉट। तो इसके लिए जो टाइम पीरियड होगा पेंडुलम का हमें पता होता है t equal to two pi root L upon G. तो यहां से इसकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी आ जाएगी रूट जी बाई एल। ध्यान देना ये एंगुलर वेलोसिटी नहीं, एंगुलर फ्रीक्वेंसी है, क्योंकि यहां मैं एंगुलर ऑसिलेशन देखने वाला हूं। तो जब ये यहां से अपनी मीन पोजीशन पे पहुंचेगा तो इसकी मैक्सिमम वेलोसिटी क्या हो जाएगी, मैक्सिमम एंगुलर वेलोसिटी हो जाएगी इसकी एंगुलर एम्पलीट्यूड इनटू फ्रीक्वेंसी। तो ये आ जाएगा theta naught root G by L, ये आ गई इसकी एंगुलर वेलोसिटी यहां। अब इस जगह पे इसने क्या किया कि भाई ये जो है यहां, जैसे मान लो ये स्विंग है, ये पर्सन पहले यहां कहीं खड़ा था, इस जगह पे पहुंच के ये थोड़ा सा क्या किया, पहले बैठा था उसके बाद खड़ा हो गया, जिसकी वजह से इसका सेंटर ऑफ मास जो है वो स्मॉल एल लेंथ से ऊपर शिफ्ट हो गया। क्लियर, ठीक है भाई। अब स्मॉल लेंथ से ऊपर शिफ्ट हो गया है तो पहले सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस जो थी वो यहां से थी कैपिटल एल, अब हो गई सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस सस्पेंडेड पॉइंट से capital L minus L. Clear है क्या? बट जो भी फोर्स है वो अलोंग the line ही है हमारे पास, इस सस्पेंशन पॉइंट से पास हो रहा है, क्योंकि वो ऊपर उठा है तो क्या है, इसी वर्टिकल लाइन में फोर्स लगेंगे। क्लियर है क्या? मान लो अगर वो ऊपर उठा है तो उसने बेस पे, स्विंग के बेस पे लगाया होगा नीचे फोर्स, और खुद पे लगा होगा ऊपर फोर्स, दोनों के दोनों फोर्स ही सस्पेंशन पॉइंट से पास होंगे, तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व करा सकते हैं। क्लियर है क्या? तो उठने से जस्ट पहले अगर मैं एंगुलर मोमेंटम की बात करूं तो एल की वैल्यू क्या हो जाएगी, आई ओमेगा। आई की वैल्यू क्या है, ये लेंथ एल थी पहले, तो एम एल स्क्वायर, ओमेगा की वैल्यू कितनी है, theta naught root G by L. ठीक है, ये है angular momentum, angular momentum. Clear? ठीक है, यहां पर लेंथ एल थी तो ये भी एल लिख देते हैं। ठीक है, ये आ गया उसका उठने से पहले एंगुलर मोमेंटम। ठीक है, अब ये उठेगा तो उठने में इसने कुछ मस्कुलर फोर्स लगाया होगा, कुछ वर्क किया होगा। क्लियर? तो एक तो वर्क आएगा इसका खुद का, जो कि इस क्वेश्चन में पूछा है, साथ में ये एल ऊपर शिफ्ट हुआ है तो ग्रेविटी का नेगेटिव वर्क आ गया, तो हम वर्क एनर्जी थ्योरम लगा सकते हैं कि work done by the person, ठीक है, plus work done by the gravity, वो डेल्टा के ई के इक्वल हो जाएगा। तो वर्क डन बाय पर्सन निकालना है, ग्रेविटी का कितना हो जाएगा, minus M G L small, क्योंकि ये स्मॉल एल ऊपर गया है, delta K E rotational kinetic energy में चेंज लिख दे सीधा, तो वो क्या हो जाएगा, एंगुलर मोमेंटम का स्क्वायर बाई टू आई, तो हम लिख सकते हैं एंगुलर मोमेंटम का square upon two I final minus I initial. अरे भाई L square upon two I final, ये तो final kinetic energy, L square by two I initial, ये इनिशियल काइनेटिक एनर्जी। तो एक बार कहीं थ्योरम लगा दी हमने, तो यहां से वर्क डन बाय पर्सन आ गया M G L plus L naught की वैल्यू हमारे पास है ही, इसका स्क्वायर करके रखना है यहाँ, तो ये आ जाएगा एम स्क्वायर एल की power four theta naught G by L, ये तो आ गया L square by two I F. I F final कितना हो जाएगा, फाइनली देखो तो सेंटर ऑफ मास की लेंथ सस्पेंशन पॉइंट से एल माइनस एल है, तो ये हो गया एम एल माइनस एल का स्क्वायर माइनस इनिशियल की बात करें तो कैपिटल एल थी लेंथ, तो एम एल स्क्वायर। सॉल्व करेंगे वर्क बाई पर्सन आ जाएगा, तो डब्ल्यू पी आ गया हमारे पास M G small L plus, यहां से एम कॉमन आके एक कॉमन एक एम उड़ा देगा, तो M G theta naught L की पावर थ्री थीटा नॉट का स्क्वायर, स्क्वायर किया ना, हाँ, बाई टू, अंदर बच गया ये one upon L minus L का whole square minus one upon L square.
ठीक है, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास वर्क डन बाई पर्सन की M G L plus M G theta naught square L cube by two, ठीक है, यहाँ बन जाएगा L square minus L minus L का whole square upon L square into L minus L का होल स्क्वायर। फर्दर सॉल्व करते हैं तो ये बन गया M G L plus M G theta naught का square L cube by two. देखो स्क्वायर बाई टर्म्स चली जाएंगी तो यहाँ बच जाएगा two L L minus L की एल का स्क्वायर अपॉन, देखो एल के कंपेरिजन में इसको एक साथ लिख लेते हैं पहले। अब देखो क्वेश्चन में बोला है कि स्मॉल एल जो है वो एल के कंपेरिजन में बहुत छोटा है, तो स्मॉल एल के हायर ऑर्डर्स को क्या कर दो, इग्नोर मार दो। तो ये बन गया M G L plus M G theta naught का square L cube by two, यहाँ बन गया है two L L by L की पावर फोर। तो एल की पावर फोर से एल की पावर फोर गई, टू से टू गया, तो ये वैल्यू बच गई हमारे पास वर्क डन बाई पर्सन की। ये वैल्यू आ गई हमारे पास M G L plus M G L theta naught का स्क्वायर। तो वर्क डन बाई पर्सन आ गया M G L one plus theta naught का स्क्वायर। ठीक है, तो जो स्मॉल एल वो हल्का सा लिफ्ट किया है ना, उसमें जो वर्क डन बाई पर्सन है वो इतना हो गया M G L one plus theta naught का होल स्क्वायर। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा हमारे पास फोर्थ ऑप्शन। ओके, देखें जरा नेक्स्ट क्वेश्चन 52 में क्या बोला है, a force F acts on a point four I cap plus three J cap minus K cap metre, then the magnitude of the torque about the point this will be root x. Basically torque calculate करना है। तो देखो इस पॉइंट ओ के अबाउट कैलकुलेट करना है जिसका पोजीशन वेक्टर हमें दे रखा है वन टू एंड वन, क्लियर। और जिस पे फोर्स लग रहा है वो है four three minus one, clear. इस पे एफ फोर्स लग रहा है, तो टॉर्क जो लिखा जाता है वो होता है आर क्रॉस एफ। इसमें आर उस पॉइंट के अबाउट लेते हैं जिस पॉइंट के अबाउट टॉर्क कैलकुलेट करना है। तो ये आ जाएगा हमारे पास R four minus one three I cap, three minus two plus three minus two J cap minus two K cap, cross F की वैल्यू हमें दे रखी है I cap plus two J cap plus three K cap. अब इसका क्रॉस प्रोडक्ट करके मैग्नीट्यूड निकालना है, तो I J K three one minus two one two three, तो टॉर्क आ जाएगा, टॉर्क आ जाएगा कितना देखो, ये हो जाएगा हमारे पास three minus seven, three minus minus four, ये हो जाएगा प्लस का सेवन, ठीक है। हाँ, जे कैप वाले में कंपोनेंट आ जाएगा हमारे पास नाइन प्लस टू इलेवन, ठीक है। के कैप वाले में आ जाएगा सिक्स माइनस वन, तो ये आएगा हमारे पास, इसका मैग्नीट्यूड कितना आ जाएगा रूट सेवन का स्क्वायर प्लस इलेवन का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन, इसका हो जाएगा फाइव, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास देखो कितनी वन ट्वेंटी वन और forty nine, forty nine one, one seventy five, one ninety five आ जाएगा इसका आंसर। तो स्मॉल यहाँ पर जो एक्स की वैल्यू जो है वो आ जाएगी वन नाइन्टी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू देखो, फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री, 53 क्या बोल रहा है, a thin rod of mass 0.9 kg and length 1 meter is suspended at rest from one end so that it can freely oscillate in the vertical plane. ठीक है, ये हमारे पास 0.9 kg की रॉड है जो फ्रीली क्या कर सकती है, ऑसिलेट कर सकती है। बोला particle of mass 0.1 kg moving in a straight line with velocity 80 meter per second hits the rod at the bottom most point and stick to it. Stick कर गया, सेम तरह का कॉन्सेप्ट का ये फोर्थ क्वेश्चन मिल रहा है हमें। The angular speed in radian per second of the rod immediately after the collision. Angular speed पूछी है तो इजीली हम क्या कर सकते हैं भाई, मोमेंटम कंजर्व करा सकते हैं यहाँ पर। क्लियर, ये कॉलिजन से जस्ट पहले बात करें, इसका मास स्मॉल एम, इसका मास कैपिटल एम, ये वी है। कॉलिजन के जस्ट बाद अगर देखो तो स्टिक हो गया ना, तो ये अगर ओमेगा से घूम रही है तो इस पॉइंट की वेलोसिटी यहाँ कितनी रही होगी, omega L. Clear, angular momentum conserve रहेगा क्योंकि यहाँ पर एन इधर लग रहा होगा, इस पे लग रहा होगा, पीछे कैंसिल हो रहा होगा। तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व कराते हैं तो इसका एंगुलर मोमेंटम इनिशियली कितना हो जाएगा, एम बी एल। फाइनली बात करें तो पार्टिकल का हो गया M V L. Clear, rod का हो जाएगा M L square by three into omega. Omega यहाँ से इजीली आ जाएगा। तो ये आ गया हमारे पास, देखो एल गया, ये रॉड का हम कैपिटल एम मान लेते हैं। क्लियर, तो एल गया, ये आ गया M V equal to M omega L plus M L omega by three, तो M V bracket M L plus capital M L by three. अब वैल्यू रखते हैं तो एम कितना है पॉइंट वन, स्मॉल एम है पॉइंट वन और वी की वैल्यू है हमारे पास एटी, तो point one into eighty equal to omega point one, L की वैल्यू वन मीटर, इस कैपिटल एम की वैल्यू पॉइंट नाइन, एल की वैल्यू वन बाई थ्री, तो यहाँ से आ गया हमारे पास eight equal to eight equal to omega, ये बन जाएगा पॉइंट थ्री पॉइंट फोर, तो ये वैल्यू आ गई ओमेगा की eighty by four, twenty radian per second. तो सिस्टम जो है हमारे पास ट्वेंटी रेडियन पर सेकेंड से रोटेट कर रहा होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, फिफ्टी फोर में बोला है the moment of inertia of the four bodies having same mass same radius, bodies दे रखी है और मोमेंट ऑफ इनर्शिया में उनकी कंपैरिजन करवाई है। तो देखो फर्स्ट दे रखा I one की वैल्यू निकालनी है हमें। Moment of inertia of thin circular ring about से डायमीटर जो कि कितना होता है M R square by two होता है। आई टू की बात करें, moment of inertia circular disc about an axis perpendicular to the disc and going through centre, मतलब इसका एक्चुअल एक्सिस हो गया, वो भी M R square by two होता है। I three M I of solid cylinder about its axis, ये भी क्या होता है M R square by two होता है। सॉलिड स्फीयर के लिए डायमीटर के about two by five M R square हो जाएगा। क्लियर, तो साफ साफ देख सकते हो इसकी वैल्यू एक्स, इसकी भी एक्स, इसकी भी एक्स। क्लियर, इसकी कितनी है एक्स से थोड़ी सी कम है क्योंकि वन बाई टू मतलब पॉइंट फाइव, तो इसको मैं ऐसे नाम दे दूं point five x, point five x, point five x और ये है पॉइंट फोर एक्स। अब देखो पहले क्या बोल रहा है, वन प्लस थ्री को ऐड करेंगे तो टू प्लस फोर से कम मिलेगा, तो वन और थ्री को ऐड करेंगे तो कितना मिल जाएगा पॉइंट वन, टू और थ्री को ऐड करेंगे तो क्या मिल जाएगा हमारे पास, वन और थ्री को ऐड करेंगे तो कितना मिल जाएगा वन मिल जाएगा, और टू और थ्री को ऐड करेंगे तो पॉइंट नाइन मिलेगा, जो कि वन जो है पॉइंट नाइन से डेफिनेटली क्या है हमारे पास ज्यादा है, तो ये रिलेशन हमारे पास क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। आगे देखो वन और टू का ऐड, बढ़ो टू का ऐड कितना आ जाएगा one x equal to point three I three, I three की value point five plus five by two into I four कितना है पॉइंट फोर, तो ये आ गया हमारे पास point two, point five plus ये आ जाएगा हमारे पास वन पॉइंट फाइव, तो ये भी इक्वल नहीं है, ये भी रॉन्ग हो गया। थर्ड देखो वन टू और थ्री बराबर है, बिल्कुल बराबर है, और आई फोर से ज्यादा है, बिल्कुल सही है, तो थर्ड हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऐसी फोर चेक कर सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 55 की तरफ बढ़ते हैं। 55 देखे क्या बोला है, इस तरह के क्वेश्चन हम लास्ट सेशन में भी किए हैं। क्या बोला है इसमें, a sphere of radius a and mass m rolls along horizontal plane with constant speed v naught. It encounters an inclined plane at angle theta. It climbs upward, assuming that it rolls without slipping. How far up the sphere will travel? Clear है क्या? वो हाइट पूछी है जिस तक ये ट्रेवल करेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो होगा क्या कि भाई यहां पर जो इसकी काइनेटिक एनर्जी है, जब ये टॉप पर पहुंचेगा तो v zero और v equal to omega r से ओमेगा भी जीरो, मतलब कंप्लीट काइनेटिक एनर्जी इसकी पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। तो मैं कह सकता हूं यहां काइनेटिक एनर्जी कितनी है इसकी, half m v square one plus k square by r square. Clear? किसी भी रोटेशन प्लस ट्रांसलेटरी मोशन करते हुए बॉडी की टोटल काइनेटिक एनर्जी ये लिखी जा सकती है half m v square one plus k square by r square, जहां के स्क्वायर क्या हो जाएगा उसका रेडियस ऑफ गायरेशन, कब, जब omega equal to v by r हो। क्लियर? ये किसमें कन्वर्ट हुआ है, एम जी एच में, ठीक है। तो देखो एम से एम गया, v square by two one plus, बोला क्या है स्फीयर है वो भी सॉलिड, तो सॉलिड के लिए हो जाता है two pi five r square upon r square equal to g h. तो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर गया, ये वैल्यू बन गई सेवन बाई फाइव, तो आ गया seven b square by ten, ठीक है, seven b square by ten by g. ये वैल्यू आ गई हमारे पास किसकी, ये वो वैल्यू आ गई एच वर्टिकल हाइट जिस तक ये लिफ्ट करेगी। अब इसने क्या पूछा हमसे, नत्तल के अनुदेश, मतलब अलोंग the inclined plane निकालना है, तो ये वैल्यू हमें निकालनी है। तो देखो ये एच है, तो ये कितनी हो जाएगी एच सेक थीटा, ये कितनी हो जाएगी एच सेक थीटा, तो इसी में क्या कर दो साइन थीटा को डिवाइड कर दो, तो सेवन बाई टेन फोर्थ हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 56।
बोला है four identical solid spheres of mass small m radius a are placed with their corners centers at the center of a square plate, square of side B. The moment of inertia of the system about about one side, about one side of square where the axis of rotation is parallel to the plane of the square. कहानी समझना क्या है, ये हमारे पास एक बी साइड का क्या है, एक स्फीयर है, सॉरी एक स्क्वायर है, जिसके सेंटर्स पे हमने स्मॉल एम मास और ए रेडियस के स्फीयर रख दिए। तो इसी के प्लेन से पास होने वाले, एक साइड से पास होने वाले एक्सिस के अबाउट I find करना है। तो देखो इन दोनों का तो अगर मैं ध्यान से देखूं तो डायमीटर वाली कंडीशन हो गई, तो इन दोनों का तो क्या हो जाएगा two by five M R square into two, इसका भी two by five M A square, इसका भी two by five M A square. अब इस इन दोनों की बात करते हैं, इनका भी सेम होगा, तो प्लस टू इंटू किसी एक का निकाल दो, सेंटर ऑफ मास के अबाउट कितना हो गया two by five M A square plus perpendicular distance B है तो प्लस एम बी स्क्वायर। तो ये वैल्यू कितनी आ गई, ये आ गई four by five M A square plus four by five M A square plus two M B square. तो वैल्यू आ गई eight by five M A square plus two M B square. तो third option is the correct answer. Question number 57 की तरफ बढ़ते हैं। 57 कुछ इसी तरह का क्वेश्चन है। बोला है four equal masses small m each are placed at the corners of a square of length L. As in the figure, the moment of inertia of the system about an axis passes through A and parallel to DB. DB के पैरेलल है, क्लियर है क्या? DB के पैरेलल और A से पास होने वाले एक्सिस के अबाउट क्या निकालना है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना। क्लियर है क्या? कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो मैं क्या करूं, पहले इस एक्सिस के अबाउट निकाल दूं, उससे क्या होगा, I C M plus M D square लगा दूंगा पैरेलल एक्सिस थ्योरम। तो इसको आई निकालना है, मैं पहले आई सी एम निकाल लेता हूं। तो आई सी एम इन दोनों का तो जीरो हो गया, ये परपेंडिकुलर लेंथ हो गई एल बाई रूट टू दोनों से। तो देखो आई की वैल्यू क्या लिखी जाएगी, I C O M plus M D square और डी की वैल्यू है एल बाई रूट टू। पहले आई सी एम अलग से निकाल दो, आई सी एम की वैल्यू देखो कितनी हो गई, आई सी एम की वैल्यू हो गई इन दोनों का तो जीरो, इसका कितना हो जाएगा M L by root two का होल स्क्वायर, इतना ही इसका आ जाएगा सेंटर ऑफ मास के अबाउट, तो इंटू टू कर दो, तो आ गया हमारे पास two M L square by two, तो आ गया एम एल स्क्वायर, ये तो आ गया सेंटर ऑफ मास के अबाउट। क्लियर। अब देखो पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगा के आई निकाल सकते हैं, तो आई की वैल्यू क्या लिख सकते हैं, I C U M plus total mass into perpendicular distance का होल स्क्वायर, तो एल स्क्वायर बाई टू, ठीक है। तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास टू से ये गया two times three M L square, तो करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारा सेकंड ऑप्शन। इजीली कर सकते हो आप, ये बेसिक ज्योमेट्री है। क्वेश्चन नंबर 58 की तरफ बढ़ते हैं। बोला कि फोर्स जो है हमारे पास एक्स एक्सिस और एक्स इक्वल टू टू वाले प्लेन को के इंटरसेक्शन पॉइंट पे लग रहा है, मतलब two comma zero comma zero पे लग रहा है, यहाँ लग रहा है कोई एफ, और हमें टू कॉमा थ्री कॉमा फोर पे के अबाउट टॉर्क निकालना है। तो इसके अबाउट पोजीशन वेक्टर आर क्या हो जाएगा, आर की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास minus three J cap minus four K cap, clear. तो टॉर्क आ जाएगा हमारे पास आर, ये आर हो गया, आर क्रॉस एफ करना है बस, तो टॉर्क आ जाएगा हमारे पास आर क्रॉस एफ करना है, तो आर की value zero minus three minus four, F की वैल्यू फोर थ्री फोर, तो टॉर्क आ जाएगा कितना, I minus J plus K के अंदर देखो कितना आ जाएगा, आई के साथ आ जाएगा हमारे पास माइनस का ट्वेल्व साथ में प्लस का ट्वेल्व, ये तो खत्म हो गया। जे के साथ देखो ये आ जाएगा प्लस का सिक्सटीन, के के साथ अगर बात करें प्लस का ट्वेल्व, तो मैग्नीट्यूड आ जाएगा अंडर रूट सिक्सटीन का स्क्वायर मतलब two fifty six plus one forty four under root four hundred, तो ट्वेंटी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन 59 ने क्या बोला, a solid disc of radius of a and mass m rolls down without slipping on an inclined plane making angle theta with the horizontal, the acceleration of the disc. तो स्टैंडर्ड रिजल्ट है, किसी भी इंक्लाइन होते हुए कोई भी बॉडी हमारे पास जिसकी रेडियस ऑफ गायरेशन है K square, radius of gyration K है हमारे पास, तो उसके लिए एक्सेलरेशन की वैल्यू आती है हमारे पास g sine theta upon one plus K square by R square. तो राइट रिजल्ट काम में ले सकते हो आप। तो वैल्यू आएगी कितनी, g sine theta upon one plus K. अब देखो K square radius of gyration solid disc है, सॉलिड डिस्क के लिए कितनी होती है आर स्क्वायर बाई टू, तो अपॉन आर स्क्वायर, तो नीचे बन गया थ्री बाई टू, तो आंसर आएगा two by three g sine theta, तो बी की वैल्यू यहां पर क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी। सिक्सटी देखना जरा क्या बोला है इसमें, a mass m hangs on a used a massless rod of length L, ठीक है, rotates at constant angular frequency, the mass m moves with steady path in a steady speed in a circular path of constant radius r, ठीक है, r radius में घूम रहा है। Assume that the system is in steady constant steady circular motion with constant angular velocity, the angular momentum of m about point A is LA and about point B is LB, AB is along z axis. The current statement पूछा, ठीक है भाई, LA और LB के पे ऊपर कमेंट पूछी गई है कि A और B के अबाउट जो एंगुलर मोमेंटम है उसमें कौन वेरिएबल है कौन कांस्टेंट है। तो देखें जरा, तो कांस्टेंट ओमेगा से अगर ये घूम रहा है तो ये जो पार्टिकल है सर्कल में घूम रहा है कांस्टेंट ओमेगा से, तो लीनियर स्पीड इसकी क्या हो जाएगी, मान लेते हैं v है, तो लीनियर स्पीड का v है तो मोमेंटम क्या हो जाएगा इसका, हो जाएगा mv।
तो पार्टिकल ये जो सर्कल में घूम रहा है हर जगह इसकी स्पीड भी कांस्टेंट है, तो मैग्नीट्यूड भी क्या हो गया, कांस्टेंट। तो ए के अबाउट अगर देखो, मैं मान लेता हूं यहीं अंदर जा रहा है, तो ए के अबाउट अगर मैं देखूं तो पी अंदर हो गया, आर वेक्टर हो गया राइट में, तो आर क्रॉस पी से ऊपर की तरफ क्या आ जाएगा, angular momentum M V R. Clear. अब ये किसी भी पॉइंट पर देखो, यहां देखोगे तो भी एम वी आर, हर पॉइंट पे एम वी आर ऊपर की तरफ आएगा, मतलब ए के अबाउट एंगुलर मोमेंटम की डायरेक्शन भी कांस्टेंट है और मैग्नीट्यूड भी कांस्टेंट है। तो ए के अबाउट देखते हैं, ए के अबाउट तो क्या है, ए के अबाउट तो कांस्टेंट है वो, डायरेक्शन मैग्नीट्यूड दोनों। और अगर मैं बात करूं बी के अबाउट, तो देखो इस टाइम पे इसका मोमेंटम किधर होगा, अंदर की तरफ एम बी। तो इसके अबाउट अगर बात करें तो ये तो हो गया आर, पी हो गया अंदर, तो आर क्रॉस पी इधर कहीं आएगा हमारे पास एम वी एल। क्लियर, ये आ गया एंगुलर मोमेंटम। अब देखो ये अल्फा, ये अल्फा, ये 90 माइनस अल्फा, ये अल्फा, तो अगर इसके कंपोनेंट लिए जाएं बी के अबाउट तो एम बी एल का इधर कंपोनेंट आ जाएगा हमारे पास M B L cos alpha, और वर्टिकल कंपोनेंट आ जाएगा M B L sine alpha. अब देखो वर्टिकल कंपोनेंट जो है ना एम बदल रहा, ना बी बदल रहा, ना एल, ना अल्फा, तो ये मैग्नीट्यूड तो नो डाउट कांस्टेंट है, बट अगर डायरेक्शन की बात करूं तो देखो वर्टिकल कंपोनेंट तो हर जगह ऊपर है, लेकिन हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो है सर्कल में ऑलवेज रेडियली क्या होता जाएगा, चेंज होता जाएगा। तो डायरेक्शन चेंज होने की वजह से बी के अबाउट जो है वो एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट नहीं है। अब ऑप्शन पढ़ते हैं, बोला L and L B are both constant magnitude direction, no, L B is constant in direction but varying magnitude, B जो है वो डायरेक्शन में कांस्टेंट है, नहीं चेंज हो रहा है भाई। L B is constant both in magnitude direction, no, direction change हो रही है। L is constant both in magnitude direction, तो फोर्थ करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61 की तरफ चलते हैं। देखें जरा क्या बोला इसमें, a triangular plate is as shown, a force, ये जो है हमारे पास अप्लाइड और पी, पी पर ये पॉइंट लग, फोर्स लग रहा है, the torque at P with respect to O और क्यू निकालना हमें। तो देखो ओ के अबाउट जब हम निकालेंगे तो ओ के अबाउट क्रॉस प्रोडक्ट कर दो, ठीक है, क्यू के अबाउट निकालें तो क्यू के अबाउट क्रॉस प्रोडक्ट कर दो। तो देखो इस पॉइंट पी के पोजीशन वेक्टर निकालते हैं तो ये 10 हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 5, तो 5 i cap comma 10 sine 60, तो 5 रूट थ्री जे कैप। ये तो आगे इसके कोऑर्डिनेट, इसके हो गए हमारे पास 10 कॉमा 0। तो देखो ओ के अबाउट कितना आएगा टॉर्क, ओ के अबाउट टॉर्क आएगा हमारे पास आर क्रॉस एफ, तो ओ के अबाउट तो पोजीशन वेक्टर हो गया 5 i cap plus 5 root three j cap, cross F करना है, एफ की वैल्यू कितनी है 4 i cap minus three j cap, तो क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं तो i cross i zero, i cross j करोगे तो माइनस का 15 k cap, j cross j zero, ये हो जाएगा हमारे पास twenty root three I cross j होता है कि तो ये हो जाएगा माइनस के कैप, तो आंसर आएगा minus fifteen minus twenty root three, तो minus fifteen minus twenty root three इसमें दिख रहा है हमें, क्लियर। तो फोर्थ हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा, आगे क्यू को चेक करने की जरूरत ही नहीं है, चाहो तो आप चेक कर लो, ये आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 62 की बात करते हैं, 62 में देखो क्या बोला है कि यहाँ से हमने क्या किया है, डिफरेंट डिफरेंट जो हमारे पास of mass m and radius r, mass m same है, रेडियस सेम है, और यहाँ से सेम मास और सेम रेडियस की इन फोर बॉडीज को क्या किया गया है, वहाँ से रिलीज किया गया है। तो बोला है the body which will reach first at the bottom, तो बॉटम पे कौन पहले पहुंचेगी उसके बारे में हमको कमेंट करनी है। तो देखो जब ये बॉडी जो है हमारे पास यहाँ से नीचे आ रही होंगी तो इसका एक्सेलरेशन जो हमें पता है बॉडी का, जनरल बॉडी के लिए अगर हम लिखें तो लिखा जा सकता है g sine theta upon one plus k square by r square, यहाँ के है रेडियस ऑफ गायरेशन। क्लियर है क्या? अब देखो ये है ए, जब ये बॉडी यहाँ से यहाँ तक पहुंचेंगी तो कितना डिस्प्लेसमेंट कवर कर चुकी होंगी, ये एस, एस इसकी लेंथ सबके लिए सेम है, तो हम बोल सकते हैं S equal to half A T square. अब एस सबके लिए सेम है तो जिसका ए कम होगा उसके लिए टाइम ज्यादा लगेगा, या मैं कह सकता हूं जिसका ए ज्यादा होगा उसका टाइम कम लगेगा। तो हमें टाइम कम चाहिए तो ए ज्यादा वाली कहानी चाहिए। क्लियर? अब ए ज्यादा किसका होगा, जिसका के कम होगा। तो जिसकी रेडियस ऑफ गायरेशन कम है उसको टाइम भी कम लगेगा, वो पहले पहुंचेगी। तो अपन चेक करते हैं कि इसका रेडियस ऑफ गायरेशन कम है। रिंग का होता है आर स्क्वायर, डिस्क का R square by two, solid cylinder का R square by two, solid sphere का two by five R square. तो देखो ये पॉइंट फाइव, ये है पॉइंट फोर, इसका आर जो है, इसका रेडियस ऑफ गायरेशन सबसे कम है तो सॉलिड स्फीयर जो है वो सबसे पहले पहुंचेगा, मतलब फोर जो है हमारे पास इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 63। देखें जरा क्या बोला है इसमें, बोला a solid sphere of mass 2 kg radius दे रखी है, rolling with initial speed of 1 metre per second, goes up on inclined plane angle दे रखा है without slipping, how long will the sphere take to return to the starting point. तो देखो यहाँ से ये इस पे ऊपर गया ए से और ऐसे ही वापस आ जाएगा, यू रफ्तार से इसको छोड़ा है तो टाइम पूछा है, बिल्कुल प्रोजेक्टाइल मोशन जैसा ही क्वेश्चन है कि यू से ऊपर फेंका, बताओ टाइम पीरियड कितना हो जाएगा, टू you upon जी। तो यहाँ अगर पीछे इस पे ए लग रहा है तो टाइम पीरियड कितना आ जाएगा, इसका टाइम पीरियड आ जाएगा टू you upon ए, और ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए की वैल्यू हो जाएगी g sine theta upon one plus k square upon r square. Clear? Value रख दो अब, टू, यू की वैल्यू कितनी है वन, जी की वैल्यू टेन, साइन थर्टी की value half, one plus solid sphere है तो टू बाई फाइव हो जाएगी ये वैल्यू। सॉल्व करते हैं इसको, तो ये आ गया हमारे पास फोर बाई टेन इंटू ये आ गया हमारे पास सेवन बाई फाइव, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास ट्वेंटी एट बाई फिफ्टी। तो डिवाइड कर देते हैं इसको, तो आ गया हमारे पास जीरो पॉइंट फाइव जीरो पॉइंट फाइव ये हो जाएगा हमारे पास थ्री, जीरो पॉइंट फाइव सिक्स के अराउंड। अब मैंने जी की वैल्यू कितनी ली है, जी की वैल्यू मैंने ली है यहाँ पर टेन, तो नाइन पॉइंट एट रखोगे तो पॉइंट फाइव सेवन आ जाएगा, तो फोर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? वैसे ऑप्शन से ही पता लग रहा है पॉइंट फाइव सेवन सबसे नियरेस्ट आंसर है पॉइंट फाइव सिक्स का। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर देखें जरा, क्या बोला है इसमें, बोला thin circular ring of mass capital M and radius small r. ये हमारे पास एक थिन रिंग है, mass capital M radius small r is rotating about its axis with an angular speed omega. ये ओमेगा से क्या कर रही है, घूम रही है। Two particles having mass small m each are now attached at diametrically. अब इसके डायमीटर पे हमने क्या किया, स्मॉल एम और स्मॉल एम और रख दिए, तो अब इसका ओमेगा पूछा है। सेम तरह के क्वेश्चन, एंगुलर मोमेंटम कंजर्व कराओ, आंसर पाओ। तो अभी एंगुलर मोमेंटम कितना है, एम आर स्क्वायर ओमेगा। अभी कितना हो जाएगा, डिस्क का तो already M R square by two है, एक मिनट रिंग है ना, रिंग, तो रिंग का तो ऑलरेडी कितना है, कैपिटल एम आर स्क्वायर। इन पार्टिकल का कितना हो जाएगा, M R square plus M R square two M R square into नया ओमेगा डैश। तो ओमेगा डैश की वैल्यू कितनी आ गई, आर स्क्वायर गया M omega upon M plus two M, तो M omega upon M plus two M correct answer हो जाएगा हमारे पास ये फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखें जरा, क्या बोला इसमें, a solid cylinder of mass m is wrapped with an inextensible light string and is placed on a rough inclined plane as shown in the figure. The frictional force acting between the cylinder and the inclined plane is, friction पूछा है। तो पहले जरा मैं लिमिटिंग फ्रिक्शन की वैल्यू निकाल लेता हूं जो कि कितनी हो जाएगी, इधर आएगा एम जी साइन थीटा वाला कंपोनेंट और इधर आ जाएगा एम जी कॉस थीटा वाला कंपोनेंट। तो लिमिटिंग फ्रिक्शन हो जाएगा म्यू एन एम, यहां लग रहा होगा एन, यहां मान लो टेंशन टी, यहां इधर फ्रिक्शन एफ। क्लियर? तो फ्रिक्शन की लिमिटिंग वैल्यू हो जाएगी mu M g cos theta, mu की वैल्यू है पॉइंट फोर मतलब four by ten, M g cos sixty की वैल्यू वन बाई टू, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास टू से ये गया टू टाइम्स, तो एम जी बाई फाइव। तो लिमिटिंग फ्रिक्शन जो है वो है हमारे पास M G five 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 five, इतना हमें मैक्सिमम लगा सकते हैं। अब यहाँ एक बार रिक्वायरमेंट देख लेते हैं कि रिक्वायरमेंट कितने की है भाई। तो देखो इधर लग रहा होगा एम जी साइन थीटा, इधर लग रहा होगा फ्रिक्शन, ठीक है, और सिस्टम या इक्विलिब्रियम में तो किसी भी पॉइंट के अबाउट टॉर्क बैलेंस कर दो। मैं इस पॉइंट के अबाउट अगर टॉर्क बैलेंस करूं तो उससे फायदा क्या होगा, टेंशन का टॉर्क गायब, नॉर्मल का टॉर्क गायब, फ्रिक्शन और एमजी का टॉर्क देखना है। रेडियस are मान ली जाए तो ये आर और ये डिस्टेंस हो जाएगी टू are, तो फ्रिक्शन का टॉर्क क्या हो जाएगा एफ इंटू टू are, ये बैलेंस कर रहा होगा M G sine theta into R gravity के टॉर्क को। क्लियर है क्या? तो फ्रिक्शन की रिक्वायरमेंट कितनी है, M G by two sine theta. Clear? तो M G by two sine sixty की वैल्यू कितनी है हमारे पास, एक मिनट, हम्म, तो एम जी साइन सिक्सटी, ठीक है, F two R M G sine theta R, ठीक है, तो आ जाएगा हमारे पास एम जी बाई टू, ठीक है, साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, रूट थ्री बाई टू, तो फ्रिक्शन कितना आ गया हमारे पास, M G root three by four आ गया। अब इस वैल्यू को अगर मैं ध्यान से देखूँ तो कितनी है, देखो ये हमारे पास one point seven three two by four, तो ये value point zero point four, zero point four R के लगभग आ रही है हमारे पास, क्लियर, जीरो पॉइंट फोर के अराउंड आ रही है। और ये जो है हमारे पास कितना है, जीरो पॉइंट टू एम जी के अराउंड। तुम साफ साफ देख सकते हो जो हमें फ्रिक्शन चाहिए वो ज्यादा है और जो मिल रहा है वो कम है, तो डेफिनेटली अपनी मैक्सिमम एफिशिएंसी से लग रहा होगा फ्रिक्शन, तो फ्रिक्शन जो, जो लगेगा वो लिमिटेड फ्रिक्शन के इक्वल लग रहा होगा, मतलब पॉइंट टू एम जी या बोल दो M G by five, third option. Clear है क्या? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 66 देखें तो देखें जरा, क्वेश्चन में बोला है consider a uniform wire of mass m and length L, it is bent into a semi circle, its moment of inertia about a line perpendicular to the plane of the wire passing through its centre. कि हमने क्या किया, कैपिटल एम मास और एल लेंथ का एक वायर है, इसको सपोज आर रेडियस के एक सेमी सर्कल में क्या कर दिया, बेंड कर दिया। तो its moment of inertia about a line perpendicular to the plane of the wire passing through its centre, तो सेंटर से पास होने वाले एक्सिस के अबाउट अगर इस वायर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाला जाए तो देखो हर एक पॉइंट के लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा इसका, M R square. But R नहीं पता, आर को एल के टर्म्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो इसकी जो टोटल लेंथ है वो हमें पता है कितनी, एल, ये हो जाएगी हमारे पास पाई आर सेमी सर्कल के इक्वल, तो आर की वैल्यू पुट कर दो तो ये आ जाएगा एम, आर की जगह हम लिख सकते हैं एल अपॉन पाई, तो L square upon pi square, तो M L square upon pi square, answer आ जाएगा हमारे पास फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 67 देखें जरा क्या बोला है इसमें, एक यूनिफॉर्म थिन बार है सिक्स के जी मास की और लेंथ है इसकी टू पॉइंट फोर मीटर। इसको हमने क्या किया, इससे हेक्सागन बनाया है। तो देखो सिक्स के जी से जब ये हेक्सागन बनेगा तो हर एक जो पार्ट बनेगा, ये हर एक साइड जो बनेगी उसकी लेंथ हो जाएगी टू पॉइंट फोर बाई सिक्स, मतलब आ जाएगी पॉइंट फोर मीटर। क्लियर। और हर एक का मास बाई सिक्स हो जाएगा, मतलब हर एक का जो मास है वो हो जाएगा वन के जी। अब सेंटर ऑफ मास के अबाउट निकालना है, तो हेक्सागन जो है ये फोर सिक्स इक्वल पार्ट्स में क्या होता है, स्प्लिट हो जाएगा, तो ये हमारे पास इक्विलेटरल ट्रायंगल बन जाएंगे सिक्सटी सिक्सटी के। अब देखो मैं क्या कर सकता हूं, सिमेट्रिक सिस्टम है तो किसी भी एक सेक्शन का निकाल दूं, बाकी को सिक्स टाइम मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो इस रॉड के लिए निकाल लेते हैं जिसकी लेंथ स्मॉल एल है, तो देखो इस रॉड का इसी के सेंटर ऑफ मास के अबाउट कितना हो जाएगा, M L square by twelve. साथ में हमें निकालना है इस पूरी बॉडी के सेंटर ऑफ मास के अबाउट, तो ये परपेंडिकुलर का डिस्टेंस डी है, तो इसका हो जाएगा M D square into six करते ही पूरे सिस्टम का आ जाएगा। क्लियर।
तो देखो डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये लेंथ एल, ये 30 डिग्री, तो ये हो जाएगा एल कॉस 30, तो हम बोल सकते हैं M L square by twelve plus M cos 30, L cos 30 मतलब L root three by two का होल स्क्वायर इंटू सिक्स। तो ये वैल्यू देखो कितनी आ गई हमारे पास, सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा हमारे पास M L square by twelve plus M L square, ये हो जाएगा थ्री बाई फोर इंटू सिक्स। इसको ऊपर नीचे थ्री से मल्टीपल कर दो तो ये बन जाएगा नाइन, ये हो जाएगा ट्वेल्व, तो ऊपर बन गया ten by twelve M L square into six, तो ये आ गया फाइव एम एल स्क्वायर। अब वैल्यू पुट करते हैं तो एम, एम की वैल्यू हमारे पास वन के जी, एल की वैल्यू पॉइंट फोर मतलब जीरो पॉइंट वन सिक्स, तो ये वैल्यू आ गई हमारे पास पॉइंट एट के जी मीटर स्क्वायर, तो इंटीजर में वैल्यू आ जाएगी हमारे पास एट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट देखें जरा क्या बोला है, four point masses each of mass M are fixed at the corners of a square of side L. The square is rotating with angular frequency omega about an axis passing through one of the corners of the square and parallel to its diagonal. Diagonal के पैरेलल ये एक्सिस दे रखा है। इस तरह का क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, आंसर भी पता है उसका भी three M L, three M L square आया था हमारे पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। तो बोला angular momentum of the square, angular momentum पूछा है स्क्वायर का, ठीक है। तो इसके अबाउट अगर ये ओमेगा से घूम रहा है तो हम इसके लिए एंगुलर मोमेंटम क्या लिख देंगे, आई ओमेगा, आई की वैल्यू निकालनी है बस। तो देखो ये वैल्यू कितनी है, एल बाई रूट टू, ये भी कितनी हो जाएगी, एल बाई रूट टू। तो देखो इस एक्सिस के अबाउट अगर मैं देखूं तो इन दोनों के लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी हो गई, एल बाई रूट टू, तो इनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना आ जाएगा, M L by root two का होल स्क्वायर इंटू टू, ये तो आ गया दोनों का। इस पार्टिकल का कितना हो जाएगा, ये हो गई रूट टू एल, तो आ जाएगा एम रूट टू एल का होल स्क्वायर, ये आ गया आई इंटू ओमेगा। तो वैल्यू आ गई हमारे पास M L square plus two M L square into omega, मतलब three M L square omega. तो सिस्टम का मोमेंट, एंगुलर मोमेंटम हो जाएगा three M L square omega. Next question देखें जरा, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन बोला है shown in the figure is a hollow ice cream cone, ठीक है, it is open at the top, if its mass m is capital M, radius of its top is capital R and height is h, moment then its moment of inertia about its axis. तो देखो होलो कोन के लिए स्टैंडर्ड रिजल्ट है, हमें पता है इसके लिए अपने एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है वो डिस्क के इक्वली होता है M R square by two, तो फर्स्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी क्या बोला है, the linear mass density of a thin rod AB of length L varies from A to B as lambda x, ठीक है, where x is the very distance from A, if m is the mass of the rod, then its moment of inertia about an axis passing through A. तो देखो ये हमारे पास थर्ड क्वेश्चन है जो पूरे रोटेशन में रिपीट हुआ है, सेम कॉन्सेप्ट पे कि लैम्डा वेरिएबल दे दिया, मास के टर्म्स में आंसर पूछा है मोमेंट ऑफ इनर्शिया का, तो मास भी कैलकुलेट करना पड़ेगा और मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो देखें जरा, तो देखो ये रॉड है, तो इस पे किसी भी एक्स डिस्टेंस पे जाके dx का सेगमेंट लें तो उसका dm क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा लैम्डा dx। तो अगर इसका मास कैलकुलेट करें तो हो जाएगा इंटीग्रेशन dm, तो इंटीग्रेशन लैम्डा की वैल्यू कितनी है, lambda naught one plus x upon L d x, तो मास आ गया यहाँ से लैम्डा नॉट एक्स जीरो से एल, लैम्डा नॉट सीधा इंटीग्रेशन कर देता हूँ, ये आ जाएगा lambda naught L plus L by two, तो आ गया three L by two lambda naught, ये आ गया मास। अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करें तो इस एलिमेंट का di जो लिखा जाएगा इसके अबाउट, इसने यही पूछा है, छड़ के बिंदु ए से पारित होने वाले एक साइड के अबाउट, तो di लिखा जाएगा dm x square, तो इंटीग्रेशन dm पता ही है कितना है, lambda naught one plus x upon L d x, ये dm है, इंटू एक्स स्क्वायर और करना है जीरो से एल में, तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास लैम्डा नॉट अंदर x square plus x cube by L d x, limit zero से एल, ठीक है। तो यहां से आई की वैल्यू निकालनी है हमें, तो इंटीग्रेशन करो, लैम्डा नॉट इंटीग्रेशन करेंगे तो ये बन जाएगा L cube by three plus ये बन जाएगा हमारे पास एल की power four by four L, तो आई की वैल्यू आ गई हमारे पास, ये आ गई lambda naught L cube seven by twelve upon, हाँ ये आ गई हमारे पास आई की वैल्यू। अब आंसर जो पूछा हमसे वो मास की फॉर्म में पूछा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, यहां से हम क्या करें, ये हमें मास दे रखा है तो इसको रिप्लेस कर देते हैं, क्लियर। तो देखो लैम्डा नॉट एल की जगह मैं क्या रख दूं, टू एम बाई थ्री, तो lambda naught L into L square seven by twelve, इसकी जगह क्या रख दो, टू एम बाई थ्री, तो two M by three L square seven by twelve, तो इससे गया सिक्स टाइम्स, तो वैल्यू आ गई seven by eighteen M L square, clear. Next question देखें जरा, देखें क्या बोला है क्वेश्चन में, बोला है A cord is bound round the circumference of a wheel of radius r, the axis of the wheel is horizontal and the moment of inertia about it is I.
A weight mg is attached to the cord at the end. The weight falls from rest after falling through a distance s, the square of the angular velocity. Angular velocity पूछ ली एक तरह से कि ये डिस्क क्लियर, जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई, ये रेडियस है इसकी आर, ये कॉर्ड से हमने क्या किया, स्मॉल एम मास को लटका दिया और इसके अबाउट ये क्या है, रोटेशन करने के लिए फिक्स है। तो बोला जब ये नीचे एच आ जाएगा तो इसकी ओमेगा का स्क्वायर बताना है अपन को, तो कोई दिक्कत नहीं है। जब ये एच नीचे आएगा तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी में लॉस हो जाएगा एम जी एच, जो कहां कन्वर्ट होगा, इसको स्पीड देगा, इसको ओमेगा देगा। और अगर स्लिपिंग नहीं है इसके बीच में तो हम बोल सकते हैं v equal to हो जाएगा ओमेगा are. तो जो भी इसकी पोटेंशियल एनर्जी में लॉस हुआ है वो दोनों की किसमें, काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, हाफ एम बी स्क्वायर, और डिस्क के लिए क्या हो जाएगी, half I omega square. Clear? V equal to omega R से क्या लिख सकते हैं हम, M G H equal to half M, V की जगह लिख सकते हो ओमेगा are, तो omega square R square plus M R square by four omega square. तो देखो ये वैल्यू आ गई हमारे पास M G H equal to one by two plus one by four three by four M R square omega. एक मिनट, मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें आई दे रखा है, तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास two M G H equal to M R square plus I omega square. तो ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू हो गई two M G H upon I plus M R square. तो two M G H upon I plus M R square, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ सेकंड। तो ये हमारा डिस्कशन कंप्लीट हुआ। सभी बच्चे अच्छे से पढ़ते रहें। सभी को गुड लक, thank you.